नमस्कार और स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, Mensuration। इस Mensuration को हम दो पार्ट में कवर करेंगे, जिसमें पहला पार्ट है, इसमें हम 2D figures यानी कि प्लेन फिगर्स के बारे में हमारा डिस्कशन रहेगा क्षेत्रमिति में, ठीक है। और साथ में सेकंड वाले में हम 3D figures में भी डिस्कस करेंगे, जहां पर एक हाइट भी आ जाता है, ठीक है। तो 2D figures की जब मैं बात करूं तो जितने भी quadrilateral है, ट्रायंगल्स है, hexagon है, ऑक्टागन है, circle है, ये सारी चीजें जो है आपके Mensuration 2D में आता है। जब 2D की बात हो रही है तो हम यहाँ पर डिस्कशन करते हैं इसके एरिया की यानी क्षेत्रफल की, और दूसरा हम यहाँ पर लेंथ के ऊपर भी फोकस रहते हैं यानी पेरीमीटर। तो इसके परिधि और क्षेत्रफल के ऊपर सवाल बनते हैं जब हम 2D की बात करते हैं, ठीक है। अगर मैं आपके प्रीलिम्स की बात करूं तो एक सवाल आपका फिक्स्ड है 25 में से। SSC CGL मेंस में अगर सबसे ज्यादा किसी टॉपिक से क्वेश्चन आता है तो वो Mensuration है। geometry से भी ज्यादा क्वेश्चन जो है वो Mensuration से पूछा जाता है एडवांस में, यानी किसी भी टॉपिक से अगर सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आते हैं मेंस में Mensuration से। लेकिन प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से हम देखें तो एक ही सवाल आता है, तो यहाँ प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से हम इसको पढ़ेंगे, लेकिन जब मेंस के बारे में जब, जब भी पढ़ना होगा वहां पर हम इसको और डेप्थ में पढ़ेंगे, क्योंकि जब प्रीलिम्स की बारी हो रही है तो यहाँ ज्यादा वेटेज नहीं है, ठीक है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि free of cost SSC, CGL, CHSL का बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आपका प्रिपरेशन हो रहा है, ठीक है। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूं इस वीडियो को, जिसमें हम स्टार्ट करेंगे Mensuration. सबसे पहली बात हम यहां पर जो डिस्कस करेंगे वो है बहुभुज, ठीक है। जैसे कि यहां पर समझ में आ रहा है, पॉली का मतलब बहुत सारे होते हैं, गॉन का मतलब होता है साइड्स, भुज का मतलब होता है भुजा। तो बहुत सारे साइड्स वाले जो क्लोज्ड फिगर होता है उसी को हम पॉलीगॉन कहते हैं। तो देखिए पॉलीगॉन 3 साइड्स वाला हो सकता है, पॉलीगॉन जो है 4 साइड वाला हो सकता है, पॉलीगॉन जो है वो 5 साइड वाला हो सकता है, ठीक है। अलग-अलग साइड के 6 साइड वाला पॉलीगॉन हो सकता है। इन सभी पॉलीगॉन का एक-एक नाम होता है। बात समझ में आ रही है? तो इससे रिलेटेड कुछ फॉर्मूलेज होते हैं, उसको हमें जानना जरूरी है। देखिए ट्रायंगल्स के जो वीडियोस थे उसमें मैंने ट्रायंगल को इतने डेप्थ में कवर किया है कि आपसे कोई भी एरिया का सवाल आ जाए तो वो बनना चाहिए। खैर, जहां पर हम ट्रायंगल की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले एंगल के ऊपर अगर प्रश्न आता है तो आप जानते हैं किसी भी ट्रायंगल में A plus B plus C जो होता है, angle A plus B plus C हमेशा कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो अगर कोई आपसे पूछे बताइए quadrilateral के चारों जो कोण है इन सब का सम कितना होगा, तो आप कह देना कि 180 डिग्री में दो बार आप मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पर 360 होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि देखिए अगर मैं इस quadrilateral को इस तरीके से तोड़ लूं तो एक ट्रायंगल ये, एक ट्रायंगल ये, मतलब यहां पर दो ट्रायंगल बन रहे हैं, तो इन सभी कोण का जो योगफल होगा वो हो जाएगा 180 डिग्री मल्टीप्लाइड बाय 2। अब अगर इस पेंटागन की बात करें, ठीक है, ये quadrilateral होता है, पेंटागन है, ठीक है, तो इसमें यदि हम देखें तो एक ट्रायंगल ये बन गया, एक ट्रायंगल ये बन गया, एक ट्रायंगल बन, ये बन, तो 1 2 3 बन गया, मतलब यहाँ 180 डिग्री मल्टीप्लाइड बाय थ्री, यानी आंतरिक कोण का जो योगफल है, इंटीरियर एंगल्स का जो सम है वो यहाँ पर 180 डिग्री मल्टीप्लाइड बाय तीन होता है। यहाँ पर 180 डिग्री मल्टीप्लाइड बाय एक है जब तीन भुजाएँ हैं, जब चार भुजाएँ हैं तो 180 डिग्री मल्टीप्लाइड बाय टू है, जब पाँच भुजाएँ हो गए तो इसमें 180 डिग्री मल्टीप्लाइड बाय थ्री हो गया। अब अगर छह भुजाएँ हुए तो यहाँ पर 180 डिग्री मल्टीप्लाइड बाय चार होगा इसके आंतरिक कोण का योगफल, इंटीरियर एंगल्स का सम। ऐसा क्यों? देखिए भाई, कोई भी एक बिंदु को ले लीजिए, जैसे इस बिंदु को ले लिया, ये एक ट्रायंगल, ये एक ट्रायंगल और ये एक ट्रायंगल, ठीक है। तो एक दो तीन और ये चौथा ट्रायंगल ऑटोमेटिकली बन गया। तो एक ट्रायंगल का जो सम होता है वो तो 180 डिग्री होता है। अगर चार ट्रायंगल बन गए तो 180 माइनस मल्टीप्लाइड बाय चार आ जाएगा, 180 मल्टीप्लाइड बाय चार आ जाएगा। मतलब समझिएगा यहाँ पर कि अगर छह यहाँ पर साइड्स है तो उससे दो कम मल्टीप्लाई करना, पाँच साइड्स है तो उससे दो कम यानी तीन मल्टीप्लाई करना, चार साइड्स है तो उससे दो कम यानी दो मल्टीप्लाई करना, तीन साइड तीन से दो कम यानी एक मल्टीप्लाई करने पर इसके आंतरिक कोण का योगफल निकल के आ जाता है किसी भी पॉलीगॉन का। बात समझ में आ रही है? तो देखिए अलग-अलग पॉलीगॉन का अलग-अलग नाम होता है। तीन अगर भुजाएँ हैं तो त्रिभुज कहते हैं, ट्रायंगल, चार है तो चतुर्भुज कहते हैं यानी quadrilateral. ये quadrilateral बहुत अलग-अलग प्रकार के quadrilateral आपके सिलेबस में है, ठीक, जिसके अंदर क्या-क्या आ जाएगा, square आ जाएगा, rectangle आ जाएगा, ठीक है, parallelogram आ जाएगा, rhombus आ जाएगा। तो सारी चीजें हम यहाँ पर कवर करेंगे, ठीक है। पेंटागन, hexagon, पेंटागन यानी पंचभुज, hexagon यानी षटभुज, षटकोण भी कहते हैं इसको, सप्तभुज, hexagon, हेप्टागोन या कहीं कहीं पे सेप्टागोन भी दिखता है, बात एक ही है, सेप्टागोन हो या हेप्टागोन हो बात एक ही है, ठीक है। ऑक्टागन यानी अष्टभुज, नौनागोन यानी कि नौभुज और डेकागन यानी दस भुज, यानी कि जितने भुजाएँ हैं उन सबका अपना अपना एक नाम होता है, इस नाम के जरिए इनको पुकारा जाता है, ठीक। तो ये कुछ प्रकार हो गए पॉलीगॉन के, कितने भुजाएँ हैं उसके ऊपर रिलेटेड। इनके जो कोण होते हैं उसके ऊपर कुछ फॉर्मूलेज हमने आपको बताया, जैसे कि sum of all the interior and exterior angle is one eighty degree. तो पहली बात आप समझिएगा कि interior angle plus exterior angle, कुछ फॉर्मूलेज हैं। कोई भी किसी भी प्रकार का आप यहाँ पर फिगर बनाए, जैसे कि ट्रायंगल बनाया तो यहाँ पर मैंने इसको एक्सटेंड किया तो इंटीरियर एंगल है, ये है इसका एक्सटीरियर एंगल है। किसी भी interior angle plus exterior angle का योगफल जो है हमेशा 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 180 डिग्री होता है, ये हमने पहले भी देखा है और अभी भी यहाँ पर हम ये चीजों को यूज करेंगे, ठीक है। तो पहले इंग्लिश में देख लेते हैं। Sum of interior angle of interior angle plus exterior angle is always 180 degree. किसी भी पॉलीगॉन का जो आंतरिक कोण है, इंटीरियर एंगल का जो सम होता है एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री होता है। इसके बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया ऐसा क्यों होता है। सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल हमेशा 360 डिग्री होता है, चाहे आप चतुर्भुज बनाए, चाहे आप पंचभुज बनाए, फाइव साइड्स वाला फिगर बनाए या फोर साइड्स वाला फिगर बनाए या सिक्स साइड्स वाला फिगर बनाए, साइड्स के ऊपर निर्भर क्या नहीं करता है, तो एक्सटीरियर एंगल के सम जो होता है वो इस पर कभी भी डिपेंड नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर each interior angle of the polygon जो है, अब देखिए यहाँ पर एक शब्द होना चाहिए रेगुलर पॉलीगॉन, यहाँ पर एक शब्द होना चाहिए रेगुलर पॉलीगॉन।
रेगुलर पॉलीगॉन का मतलब होता है सम बाहु बहुपद, ठीक है, बहुभुज, सॉरी, सम बाहु बहुभुज, यानी कि सारे के सारे साइड्स इक्वल और सारे के सारे एंगल्स इक्वल। जैसे ही आपने सारे साइड्स इक्वल और एंगल्स इक्वल कर दिया तो पहले तो इंटीरियर एंगल का सम ये था, जब एक एक कोण बराबर हो गए तो कितने कोण हैं, अगर जितने साइड्स है उतने ही कोण होंगे, तो अगर एन साइड्स है तो डिवाइड कर दो एन से, तो एक एक कोण का यहाँ पर वैल्यू आ जाएगा एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी divided by N. Clear. Exterior angle की बात करें तो टोटल 360 डिग्री होता है, रेगुलर हो गया तो यहाँ पर सारे के सारे एक एक जो प्रत्येक एक्सटीरियर एंगल होगा 360 डिग्री बटा नौ हो जाएगा। और साथ में डायगोनल यानी कि इसके विकर्णों की संख्या की बात करें तो n into n minus two, n minus three multi divided by two जो है इसके विकर्णों की संख्या होती है। तो इसके ऊपर भी प्रश्न आपके एग्जाम में बने हैं, आगे भी बनने के चांसेस रखते हैं, ठीक है। हिंदी वाले एक बार देख लेंगे। यहाँ पर कोई भी अंतः एवं बहिर्कोण जो है इन दोनों का योग जो है हमेशा 180 डिग्री होता है, चाहे कोई भी आप फिगर बना लीजिए, एक पेयर जो है वो हमेशा 180 डिग्री बनाता है, ठीक है। बहुभुज के अंतः कोण का योग जो होता है एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री, यानी कि जितनी भुजाएं हैं वो एन है, इसमें से दो माइनस करके 180 डिग्री मल्टीप्लाई करने पर उसके आंतरिक कोणों का योगफल आ जाता है, ये मैंने आपको बता दिया है। बहिर्कोण का जो योगफल है हमेशा 360 डिग्री होता है, मतलब यहां पर एन का कोई भी रोल नहीं है, चाहे 10 साइड वाला आपका बहुभुज हो, चाहे 9 साइड हो, चाहे 5 साइड हो, चाहे 3 ही साइड हो, तो यहां पर जो एक्सटीरियर एंगल्स होते हैं इन सब का योगफल हमेशा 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 360 डिग्री ही होता है। आगे बढ़ते हैं, अगर प्रत्येक यहां पर सम कोण समबाहु जो है, समबाहु बहुभुज की बात करें, उसका अगर प्रत्येक कोण का माप हमें निकालना है तो पूरे कोण का माप तो ये था, इसमें बटा एन कर देंगे तो एवरेज निकल जाएगा हर एक कोण का, क्योंकि सारे कोण बराबर बराबर है। एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री डिवाइडेड बाय एन। वहीं एक्सटीरियर कोण यानी कि बहिर्कोण का एक एक बहिर्कोण, प्रत्येक बहिर्कोण का जो माप होगा वो हो जाएगा 360 डिग्री डिवाइडेड बाय एन। कहां पर? जहां समबाहु है, equal equal sides equal equal angles है तब। इसके विकर्णों की संख्या की बात करें तो n minus n into n minus तीन बटा दो होता है। इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन करके रखिएगा कि अगर यहां पर कोई बहुपद या बहुभुज दिया हुआ है कि जिसके एन साइड्स है, जैसे कि फॉर एग्जांपल quadrilateral की बात करें तो चार भुजाएं होती है, ठीक है, चार भुजाएं वाले कोई quadrilateral है, इसके कितने विकर्ण होते हैं, एक ये और दो ये, तो चार है तो आप बता पा रहे हैं कि दो विकर्ण है, लेकिन अगर चार से ज्यादा हो गया, दस हो गए तो कैसे बताओगे कि कितने हैं, तो उसके लिए यहाँ ये फॉर्मूला यूज करना होता है। जैसे कि मैं अगर चार यहाँ पर डाल दूं, एन क्या है, चार भुजाओं की संख्या, इसमें अगर चार डालोगे तो चार इंटू चार माइनस एक तीन, मतलब एक डिवाइडेड बाय दो, तो यहाँ पर दो विकर्ण निकल के आ रहा है। तो किसी भी quadrilateral यानी कि चतुर्भुज में दो विकर्ण होते हैं, ये बात हम जानते हैं, और इस फॉर्मूले से भी हमने देखा कि कैसे इसको निकालना है, ठीक है। चलिए।
तो इसी के तहत अगर आपसे कोई डायरेक्ट प्रश्न आ जाए कि इतने इतने उसके कोणों की, मतलब कि आंतरिक कोण का योगफल है और डायरेक्टली आपको निकालना है कि कितने भुजाएँ हुए यहाँ पर, तो आप कुछ वैल्यूज को याद रख सकते हैं या फिर 18 के टेबल को याद रखें, बहुत अच्छा होगा। 18 एकम 18 होता है, एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, फोर ज़ा सेवेंटी टू, फाइव ज़ा नाइन हंड्रेड, एटीन सिक्स ज़ा वन नॉट एट होता है, एटीन सेवन ज़ा वन ट्वेंटी सिक्स, एटीन एट ज़ा जो होता है वन फोर्टी फोर होता है। तो वन फोर्टी फोर आया मतलब 8 गुणा हो रहा है, तो भुजाएँ जो होंगे 8 से 2 ज्यादा होंगी, 10 होंगी। 126 मतलब 7 गुणा हो रहा है, तो भुजाएँ जो है 7 से 2 ज्यादा मतलब 9 होंगी। यहाँ पर 108 मतलब 18 गुणे 6 हो रहा है, तो 6 का मतलब 6 से 2 ज्यादा 8 भुजाएँ होंगी। इस तरीके से आप इसको नोट कर सकते हैं अगर आंतरिक कोण का आपको योगफल दिया हुआ है। 180 से बांटिए, जितना वैल्यू आ रहा है उससे 2 ज्यादा उसके साइड्स होंगे, ठीक है। तो ये टेबल के जरिए आप थोड़ा सा नोट डाउन कर सकते हैं कि ट्रायंगल के तीनों भुजाओं की, मतलब कि तीनों आंतरिक कोणों का योगफल 180 होता है, quadrilateral यानी चतुर्भुज का 360 होता है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि आज हम यहाँ पर ऐसा कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, ठीक। तीन यानी कि 5 भुजाएँ हो गए तो 5 पे 2 कम करिए, 5 पे 2 कम करेंगे कितना हो गया, 3 हो गया, और 3 मल्टीप्लाइड बाय 180 कितना हो गया, 540। तो n माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री, ये हमारा फॉर्मूला होता है आंतरिक कोणों का यानी इंटीरियर एंगल्स का। तो 3 माइनस 2 करोगे 1 मल्टीप्लाइड बाय 180, यहाँ पर 180 डिग्री आ जाएगा। क्लियर है? तो पहला प्रश्न है आपके स्क्रीन के ऊपर यहाँ दिया हुआ है, the sum of the interior angles of a regular polygon is 1440, what is the difference between the exterior angle and the interior angle of the polygon. 144 देखते साथ समझ में आता है 144 जो है सम ऑफ इंटीरियर एंगल है। सबसे पहली बात आपका n जो होगा वो 10 होगा, ठीक है, क्योंकि भाई फॉर्मूला जो होता है वो होता है n माइनस टू इंटू अट्ठा एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो यहाँ जीरो जीरो तो कट ही जाएगा, 18 से इसको काटोगे तो 18 इसको 8 बार काटेगा, बराबर, ठीक, 8 बार काटेगा, 8 बार काट दिया मतलब n माइनस एन जो है वो 8 प्लस 2 है, मतलब कितना है 10 भुजा। मतलब हम यहाँ पर, ठीक है, डेकागन की बात कर रहे हैं, यानी 10 भुज वाले यहाँ पर बहु, अ, पद की, बहुभुज की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर यहाँ एक्सटीरियर एंगल की बात करें तो ईच एक्सटीरियर एंगल का वैल्यू कितना होता है, एक्सटीरियर एंगल का सम जो होता है 360 डिग्री होता है, डिवाइडेड बाय 10 करोगे तो यहाँ पर एक एक एक्सटीरियर एंगल 36-36 डिग्री का आएगा। इंटीरियर एंगल की बात करें तो इंटीरियर एंगल भाई यहाँ पर जब सम दिया है 1440, इसको अगर 10 से बांट दिया जाए तो यहाँ 144 डिग्री का हमारा एक एक इंटीरियर एंगल बनेगा। डिफरेंस आपको निकालना था इन दोनों का, तो इन दोनों का डिफरेंस क्लियरली कितना है 144 माइनस का 36, और यहाँ से अगर आप इसको काटोगे तो 108 आएगा, 108। यही इस सवाल का सही उत्तर है कि 108 डिग्री जो एक एक इंटीरियर एंगल और एक एक एक्सटीरियर एंगल का डिफरेंस है। क्लियर है यहाँ?
आगे बढ़ते हैं। If each interior angle of a regular polygon is 147 3 by 11 degree, then what is the sum of the number of diagonals and the number of sides? तो प्रत्येक आंतरिक कोण का आपको यहाँ पर वैल्यू दिया है 147 3 बाय 11। देखिए कभी भी आपको इंटीरियर एंगल के ऊपर प्रश्न पूछा जाए, ज्यादा आसान होता है कि आप एक्सटीरियर एंगल का वैल्यू निकालें, क्योंकि हर एक एक्सटीरियर एंगल का जो वैल्यू होता है वो 360 डिग्री, ठीक है, वो कितना होता है एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो होता है 360 डिग्री डिवाइडेड बाय एन। तो ज्यादा आसान होगा कि आप इसको क्या करिए, इसको कन्वर्ट कर लीजिए आप एक्सटीरियर एंगल में। तो आपको ये पता है कि interior angle plus exterior angle जो होता है ये हमेशा 180 डिग्री के बराबर होता है। मतलब अगर मुझे एक्सटीरियर एंगल चाहिए तो मैं क्या करूंगा, 180 डिग्री माइनस इंटीरियर एंगल करूंगा। और सवाल में इंटीरियर एंगल दिया हुआ है कि प्रत्येक इंटीरियर एंगल कितना है, तो यहां पर हम क्या करेंगे, इसको बना देंगे 147 3 बाय 11, ठीक। तो इसको माइनस करने का भी सोचिए कि कैसे हम इसको फटाफट माइनस करें। देखिए 147 सही 3 बाय 11 लग रहा है, तो मैं क्या करूंगा, इसमें से 148 पहले अलग कर लूंगा। 148 अलग किया तो यहाँ बचा 32, और 148 में मैं 147 3 बाय 11 को माइनस करूंगा। इससे क्या होगा कि यहाँ जो बचेगा वैल्यू 8 बाय 11 बचेगा, ठीक है। एक बड़ा वैल्यू लिया ना तो ये 8 बाय 11 बचा यहाँ पर, 8 बाय 11, ठीक। तो 32 सही आठ बटे ग्यारह का मतलब क्या हो गया, 32 को 11 से गुणा करना प्लस में 8 जोड़ देना, मतलब 32 32 और यहाँ पर ये 8 और जुड़ जाएगा, मतलब ये 0 बन गया एक, 360 आ रहा है, ठीक है, थ्री सिक्सटी बाई इलेवन। मतलब ये वैल्यू क्या है, थ्री सिक्सटी बाई इलेवन है। अब देखिए समझ में आ गया कि यहाँ कितने साइड्स हैं, 11 साइड्स ही तो हुए, क्योंकि एक्सटीरियर कोण का वैल्यू है और एक्सटीरियर कोण जो होता है वो 360 डिग्री बटा एन होता है। मतलब 360 डिग्री बटा जो 11 है ये बराबर है 360 डिग्री डिवाइडेड बाय एन। इसीलिए मैंने कहा कि आप डायरेक्टली एक्सटीरियर एंगल का वैल्यू निकालिए, इससे बहुत जल्दी पता चल जाता है कि साइड्स कितने। इंटीरियर एंगल वाला फॉर्मूला यूज करोगे तो उससे भी वैल्यू आएगा, क्योंकि इंटीरियर एंगल का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एन माइनस टू एक सौ अस्सी डिग्री बटा एन। लेकिन यहाँ थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता है जब आप इसको सिंप्लीफाई करते हैं, कैलकुलेट करते हैं। ज्यादा आसान ये है कि आप पहले एक्सटीरियर एंगल निकालिए और 360 डिग्री बटे एन से उसको आप इक्वेट कर दीजिए, तो एन का मान जो है तुरंत निकल के आ जाएगा। एन जो है वो 11 है, क्लियर, एन का मान 11 है। What is the number of diagonals, what is the sum of number of diagonals. तो डायगोनल्स का फॉर्मूला हम जानते हैं n into n minus three divided by two, और साइड्स जो है वो तो 11 है, तो ये 11 हो जाएगा, नंबर ऑफ साइड्स तो 11 है, तो यहाँ 11 डालेंगे तो कितना आएगा बताइए, 11 इंटू ग्यारह माइनस तीन हो गया, 8 डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो ये बन गया आपका 44। तो 44 आपके डायगोनल्स थे और यहाँ पर 11 था, दोनों को जोड़ने पर 55 आएगा। हालांकि आप यहाँ पर इसी पॉइंट पर रुक सकते थे कि एन जो 11 आया तो एकमात्र संभव जो मान है वो ये है, क्योंकि यहाँ 11 छुपा हुआ है, ठीक। बट कभी-कभी ये कैलकुलेशन आपको फेल कर सकता है, ऐसे केस में पूरा आपको सॉल्व करना होगा, ठीक। चलिए Next question, a closed polygon has 5 sides, one of its angle is 40 degree greater than each of the other 4 angles, ठीक है, each of the other 4 angles, then what is the value of the equal angles. मतलब देखिए चार कोण जो है वो तो थीटा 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 है। क्या बोला गया है सवाल में आपको कि चार कोण थीटा है, थीटा है, थीटा है और थीटा है। एक पेंटागन के चार कोण थीटा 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 है, लेकिन जो चौथा कोण है वो 40 डिग्री ज्यादा है बाकी से, मतलब जो चौथा कोण है वो थीटा प्लस 40 डिग्री है। बात समझ में आई? किसी भी पेंटागन के सारे साइड्स का जो योगफल होता है वो 180 degree multiplied by N minus two, मतलब कि 5 है तो 5 में 2 माइनस करोगे तो 3 आएगा, मतलब ये कितना है 540 के बराबर, 540 डिग्री के बराबर है। अब आप खुद बताइए इसका वैल्यू क्या है। 1 2 3 4 5 बार थीटा है तो 5 थीटा, इस 40 डिग्री को दूसरे तरफ भेजेंगे तो 540 में माइनस हो जाएगा और माइनस होने पर जो वैल्यू आएगा वो 500 का आएगा। मतलब एक एक जो इक्वल कोण है वो थीटा जो है वो किसके बराबर है, तो 100 डिग्री के बराबर है। 5 से काट लीजिए इसको तो कितना आएगा, 100 डिग्री आएगा। क्लियर है यहां तक? तो ए जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर यहां तक बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। If the sum of all interior angles except one of the polygon is 3110 degree, then what is the number of sides if all the interior angles is less than 180 degrees? सवाल में दिया हुआ है किसी बहुभुज के आंतरिक कोण का एक आंतरिक कोण को छोड़कर शेष अन्य कोण का जो योगफल है वो कितना है, 3110 डिग्री है। तब बहुभुज की भुजाओं की संख्या बताइए, सभी आंतरिक कोण जो है वो 100 डिग्री से 180 डिग्री से कम है। तो देखिए इस सवाल में कैसे हम इसको सॉल्व करें। सबसे पहली बात हम ये जानते हैं कि आंतरिक कोणों की जो संख्या होती है वो एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री होती है, होती है कि नहीं होती। अब देखिए यहां पर अगर आप ऑप्शंस को थोड़ा सा देखें, गौर करें, तो यहां बहु मतलब कि ये जो बहुभुज है उसके भुजाओं की संख्याएं दी हुई है। अगर 20 भुजाएं हुई, अगर 20 भुजाएं हुई, बात को समझिएगा, अगर 20 भुजाएं हुई मतलब इस फॉर्मूले आप 20 डालेंगे तो 18 इंटू एक सौ अस्सी करोगे जो कि कितना आ जाएगा, 3240 आएगा। ठीक, सवाल में आपको जो वैल्यू दिया है वो 3110 दिया है, मतलब एक कोण जो छुपा हुआ है, जो कोण एक छुपा हुआ है वो 3110 में से माइनस करने पर उसका वैल्यू आएगा जो कि कितना है, 130 डिग्री। सेटिस्फाई हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ये 180 डिग्री से छोटा है। अगर मैं इससे और पीछे चले जाऊं, 18 यहां पर साइड्स ले लूं मैं, तो यहां पर 18 डालने पर 16 इंटू एक सौ अस्सी डिग्री होगा और 16 इंटू एक सौ अस्सी डिग्री करने पर जो वैल्यू आएगा वो आएगा 288 जीरो डिग्रीज। बताइए भाई 2880 डिग्रीज अगर इस भुज मतलब कि इस बहुभुज के भुजाओं का मतलब कि कोणों का योगफल ही इतना है तो संभव ही नहीं हो सकता, क्योंकि एक कोण को छोड़ने के बाद इससे ज्यादा वैल्यू आ रहा है, मतलब इससे छोटा आप ले ही नहीं सकते। आंसर जो है 20 होगा। हालाँकि एक बार आप इसको भी चेक कर सकते हैं, इसको अगर हम चेक करें तो 19 है ना, तो एन का मान 19 होगा। अगर 19 डालने पर वैल्यू जो है अट्ठा, यहाँ पर आपका 17 आएगा, तो 17 इंटू कितना 180 डिग्री, तो ये आपका बन जाएगा 3060 डिग्री। अगेन जो है ये इससे छोटा है, संभव ही नहीं है, ऐसा असंभव है, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि एक एंगल को छोड़ने के बाद उससे कम वैल्यू आ रहा है, तो ये तो पूरे के पूरे का सम है, तो एक एंगल को छोड़ने के बाद उससे ज्यादा कैसे वैल्यू आ सकता है। मतलब आंसर केवल यही वाला सही है, 20 वाला जो है, क्योंकि इसमें जो एक कोण बच रहा है वो 130 डिग्री बच रहा है, जो कि संभव है, क्योंकि जो बाकी एंगल्स हैं वो आपके 180 डिग्री से ज्यादा नहीं होने चाहिए। ठीक, अगर आप बेसिक से सॉल्व करना चाहते हैं इस तरीके के प्रश्न को विदाउट ऑप्शन यूज किए, तो ऑप्शंस के जरिए बहुत जल्दी सॉल्व हो गया, ये आप जान चुके हैं। अगर आप फटाफट कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आप क्या करिए, three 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 one one zero दिया है ना, इसको आप 180 से बांटेंगे, 3110 को हम क्या करेंगे 180 से बांटेंगे, तो 0 तो हट ही गया, 0 को हटा देते हैं। 311 को अगर मैं 18 से बांटना चालू करूँ तो आप जानते हैं यहाँ पर 18 जो है एक बार कटेगा, पहले 18 से माइनस करने पर 13 आ रहा है, ये एक नीचे आएगा यहाँ पर एक बार, ठीक। इसके बाद जो है 7 नीचे आएगा, क्या नीचे आएगा 7 बार ना, 7 टाइम्स आएगा 126 से, माइनस करने पर बच रहा है 5। 5 का मतलब यह है कि यहाँ एक्चुअली 180 है, ये 50 डिग्री आपका एक्स्ट्रा बचेगा। देखिए एक कोण को छोड़ने के बाद ऐसा हुआ, एक कोण को छोड़ने के बाद ऐसा हुआ कि आप यहां पर 17 कर रहे हैं। एक्चुअली जो है एक कोण और यहां पर क्या जोड़ा जाए, क्योंकि देखिए 180 का मल्टीपल होना चाहिए, जो भी आपके कोण है वो 180 डिग्री के मल्टीपल में चलती है। तो अगर 50 शेष बच गया तो 180 डिग्री बनाने के लिए कमी कितनी है, तो 180 डिग्री माइनस 50 की कमी है, मतलब इसमें आपको 130 और जोड़ना है। जैसे ही आप 130 जोड़ेंगे तो यहां पर वैल्यू हो जाएगी। ऐसे कंडीशन में 130 उत्तर हो जाएगा, क्योंकि 130 और जोड़ने पर यहां पर आपका टोटल वैल्यू होगा। तो मतलब 17 यहां पर गुणा हो रहा था, अब 18 गुणा हो रहा है, और 18 गुणा करने का मतलब आप जानते हैं फॉर्मूले में जो होता है एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी डिग्री हो रहा होता है। ये एन माइनस टू जो है ये 18 का मान है। 18 अगर आपके जो 180 डिग्री में मल्टीप्लाई करने पर बन रहा है, तो यहां पर आपसे पूछ रहा था भुजाओं की संख्या क्या इससे दो ज्यादा होगी, यानी 20 इसका उत्तर होगा। क्लियर है, ये बेसिक अप्रोच हो गया। Interior angles of a polygon are in AP, smallest interior angle is 180 and the common difference is 4 degree, then find the number of sides. देखिए अगर आप इस प्रश्न को इंटीरियर एंगल के जरिए सॉल्व करें तो काफी यहां पर डिफिकल्टी आपको फेस करने की जरूरत होगी, क्योंकि इंटीरियर एंगल का सम फिक्स नहीं होता। एक्सटीरियर एंगल के बारे में हमें पता है कि 100% चाहे वो 10 साइड वाला पॉलीगॉन हो, चाहे 9 साइड वाला पॉलीगॉन हो, चाहे 4 साइड वाला पॉलीगॉन हो, उसमें सारे के सारे एक्सटीरियर एंगल का सम हमेशा 360 डिग्री होता है। तो अगर यहां पर बोला गया कि स्मॉलेस्ट इंटीग्रल एंगल जो है, इंटीरियर एंगल 100 डिग्री का है।
ये इंटीरियर एंगल है, स्मॉलेस्ट है, ये स्मॉलेस्ट है। इसका मतलब इसके करस्पॉन्डिंग जो एक्सटीरियर एंगल होगा वो होगा 80 डिग्री, क्योंकि हमें ये पता है भाई angle interior plus angle exterior हमेशा कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो अगर ये 100 है तो ये 180 डिग्री माइनस 100 होगा, मतलब ये वाला वैल्यू 180 डिग्री का होगा। क्योंकि ये स्मॉलेस्ट है तो अगला जो वैल्यू है, अगला जो वैल्यू है प्लस 4 डिग्री ज्यादा होगा, क्योंकि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में चल रही है चीजें, मतलब इससे 4 डिग्री ज्यादा मतलब 104 डिग्री का। और अगर आप यहाँ 4 डिग्री बढ़ा रहे हो तो यहाँ आपको 4 कम करना पड़ेगा, मतलब ये 76 डिग्री बनाना पड़ेगा। ठीक, ज्यादा आसान है कि आप एक्सटीरियर एंगल से सॉल्व करें, क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि एक्सटीरियर एंगल का सम चाहे कितने भी बड़े, अ, यहाँ पर आप पॉलीगॉन को ले लें, हमेशा सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल 360 डिग्री होता है। तो इन दोनों का सा-, सम 360 नहीं हुआ, तो मैं क्या करूंगा, इसमें एक और एंगल बढ़ा दूंगा। तो जैसे आप देख रहे हैं 4 डिग्री कम हो रहा है, तो यहाँ 4 डिग्री और कम होगा, 72 डिग्री। अभी भी 360 हुआ क्या? नहीं हुआ। देखिए ये दोनों एक, अ, 140 और ये दो सौ, अ, बीस के आसपास आ रहा है, 208 बाई, अ, मतलब 228 के आसपास। इसमें और हम कम कर देते तो 68 डिग्री बन जाएगा। ठीक है, अभी भी नहीं बन रहा है। इसमें अगर हम और 4 डिग्री कम कर देते तो यहाँ पर 64 डिग्री बन जाएगा। अब यदि आप देखें तो ये प्रोग्रेशन में है, और जैसे ही प्रोग्रेशन में होता है तो बीच वाला सम एवरेज बन जाता है और 72 डिग्री मल्टीप्लाइड बाय 5 करने पर 360 आ रहा है। मतलब इन सब का जो सम है वो 360 डिग्री ही होगा, दूसरा कुछ यहाँ पर संभव मान नहीं है। क्योंकि देखिए भाई, अगर मैं इन दोनों को जोड़ूं तो 140, इन दोनों को जोड़ूं तो भी 140, 140 प्लस 140 280, 280 में से 80 को जोड़ोगे तो कितना आएगा, 360 आएगा। मतलब 360 यहाँ पर बन गया है। जब हम 1 2 3 4 5 एक्सटीरियर एंगल ले रहे हैं, 5 एक्सटीरियर का मतलब कि 5 यहाँ पर आपके भुजाएं हैं। आपको भुजाओं की संख्या निकालनी है, अगर भुजाओं की संख्या निकालनी है तो 5 भुजाएं हैं। ठीक, अगर मैं आपसे प्रश्न पूछूं कि विकर्णों की संख्या बताइए तो आप क्या करेंगे, एक स्टेप आगे जाएंगे, पांच इंटू पांच माइनस तीन यानी दो बटा दो करोगे तो अच्छा विकर्णों की संख्या भी 5 ही आ रही, तो आप बच जाएंगे ऐसे केस में, क्योंकि उत्तर 5 ही आ रहा है। ठीक, तो अगर डायगोनल वाला फॉर्मूला आपको नहीं भी पता, गलती से आपने यहाँ पर साइड्स वाले आंसर में मार्क कर दिया तो भी उतना ही आंसर आएगा, क्योंकि sides n into n minus three divided by two से आपके यहाँ पर नंबर ऑफ डायगोनल्स निकलते हैं, और पेंटागन में 5 डालोगे, five, five minus three two by two करोगे तो भी 5 ही आ रहा है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी सम बहुभुज का आंतरिक कोण जो है इसके बहिष्कोण के 5 गुने से 36 डिग्री ज्यादा है, तब बहुभुज के विकर्णों की संख्या निकालनी हमें। ठीक है, तो यहां पर कैसे इसको सॉल्व करें, देखिए आंतरिक कोण यानी इंटीरियर एंगल जो है इसके बारे में बोला गया है कि एक्सटीरियर एंगल्स के 5 गुने से यानी 5 एक्सटीरियर एंगल से 36 डिग्री ज्यादा है, ये आपको दिया गया। ठीक है, इसको आप जानते हैं कि एक चीज जो है वो इंटीरियर एंगल और एक्सटीरियर एंगल के बारे में हम जानते हैं कि interior angle plus exterior angle हमेशा 180 डिग्री होता है। तो मैं इसको इस तरीके से लिख लेता हूं कि 180 डिग्री जो है वो interior angle plus exterior angle के बराबर है। मैंने इसको उल्टा इसलिए लिखा क्योंकि मैं चाहता हूं कि कुछ भी एक वैल्यू मैं निकाल लूं, चाहे इंटीरियर एंगल चाहे एक्सटीरियर एंगल, दोनों में से कोई भी एक वैल्यू निकलेगा तो चीजें आसान हो जाएगी कैलकुलेट करने के लिए। तो अगर मैं इन दोनों को जोड़ूं तो इंटीरियर एंगल और इंटीरियर एंगल कट जाएंगे दोनों के दोनों। पांच प्लस एक मतलब कि छह एक्सटीरियर एंगल हो गया। 180 डिग्री यहाँ है, 36 डिग्री यहाँ है, माइनस करने पर यहाँ पर 144 आ जाएगा। मतलब एक्सटीरियर एंगल जो है इसका मान है 144 डिवाइडेड बाय 6, मतलब कि 24 डिग्रीज। और एक एक एक्सटीरियर एंगल जो है वो 360 बटा एन होता है, 360 डिग्री डिवाइडेड बाय एन होता है। 12 से यदि मैं काटूं तो ये कटेगा दो बार, 12 से इसे काटूं तो 30 बार कटेगा, 2 से काटूं तो 15 बार कटेगा। यानी भुजाओं की संख्या यदि आपसे पूछी जाए तो आप कहेंगे 15। लेकिन सवाल में क्या पूछा है, विकर्णों की संख्या। तो विकर्णों का फॉर्मूला आप जानते हैं n into N minus three by two होता है। इसमें अगर 15 डालेंगे तो 15 इंटू बारह डिवाइडेड बाय टू होगा, 2 से काटने पर ये 6 बन गया, 6 इंटू पंद्रह होता है भाई 90। तो यहाँ पर डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आई? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। यहां पर आपको एंगल एक प्लस एंगल दो प्लस एंगल तीन प्लस एंगल चार प्लस एंगल पांच बनाना है, यानी कि ये एक तरीके का आपको दिखाई दे रहा है। यहां पर एक, ठीक है, स्टार का फिगर बना हुआ है जिसमें एंगल एक प्लस बी प्लस सी इस तरीके से आपको निकालना है। देखिए इसको सॉल्व करने के पहले आप समझिएगा, यहां पर एक पेंटागन आपको दिखाई दे रहा होगा, पेंटागन। इस पेंटागन का एक एक्सटीरियर एंगल ये है ए, दूसरा है बी, तीसरा है ये वाला सी, चौथा है ये वाला डी और पांचवा है ये वाला ई। और अगर आप देखें तो इसका वर्टिकली ऑपोजिट एंगल की बात करूं तो ये वाला हो गया भाई ए, ये वाला हो गया बी, ये वाला हो गया सी, ये वाला हो गया आपका डी, ये वाला हो जाएगा ई, बराबर है। अब यहां पर आप थोड़ा सा समझिएगा कि एक्सटीरियर एंगल का सम हमेशा 360 डिग्री होता है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि A plus B plus C plus D plus E कितना होगा, तो आप कहेंगे 360 डिग्री होगा। अब यदि हम यहां पर इस पांच ट्रायंगल के ऊपर अपना ध्यान लेकर आए, एक ट्रायंगल यहां पर आपको दिखाई दे रहा है जिसमें कोण एक छुपा हुआ है, ये छोटा ट्रायंगल। दूसरा ट्रायंगल ये वाला जिसमें कोण दो छुपा हुआ है, तीसरा ये वाला जिसमें तीन है, चार और ये पांच। पांच कोण यहां पर आपको दिखाई देते, पांच कोण वाला आपको यहां पर ट्रायंगल दिखाई दे रहे होंगे। किसी भी त्रिभुज के जो भुजा, जो कोण होते हैं, किसी भी त्रिभुज के जो कोण होते हैं, इसका जो योगफल होता है, कोण का योगफल हमेशा 180 डिग्री होता है। मतलब एंगल एक प्लस ए प्लस बी, दो प्लस बी प्लस सी, तीन प्लस सी प्लस डी, चार प्लस ई प्लस डी और पांच प्लस ई प्लस ए, इनका कोण जो होगा, इन सब का जो सम होगा वो हमेशा 180 डिग्री मल्टीप्लाइड बाय 5 हो जाएगा अगर सबका सम एक साथ निकालें। मतलब आप समझिएगा कि एंगल एक, एंगल दो प्लस एंगल तीन प्लस एंगल चार प्लस एंगल पांच, ये तो होगा ही होगा।
प्लस देखिएगा ए दो बार आ गया, बी दो बार, सी दो बार, डी दो बार, ई दो बार, यानी A plus B plus C plus D plus E कितने बार आया, दो दो बार आएगा। और A plus C plus D plus E जो है इसका वैल्यू 360 होता है, मतलब यहाँ 720 डिग्री कर लेते हैं क्योंकि ये दो बार काउंट हो रहा है, और क्योंकि पाँच ट्रायंगल है तो पाँच में 180 मल्टीप्लाइड बाय पाँच करेंगे तो 900 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 900 आ जाएगा। तो ये किसके बराबर है भाई, ये 900 के बराबर है। तो यहाँ से आप ये लिख सकते हैं, यहाँ से आप ये लिख सकते हैं कि एंगल एक प्लस बी प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच जो है ये हो जाएगा 900 डिग्री, 900 डिग्री माइनस का 720 डिग्री इसके बराबर होगा। मतलब कितना है ये, 180 डिग्री के बराबर है, 180 डिग्री के बराबर है। ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर what is the value of E B Z आपको निकालना है। E B Z, E B Z कहां दिखाई दे रहा है, यहां दिखाई दे रहा है, इसको निकालना है। चलिए कैसे निकालेंगे, दिया हुआ है एबीसीडी square है, एबीसीडी square है, ये जो एबीसीडी दिखाई दे रहा है ये square है, साथ में रेगुलर पेंटागन है B C X Y Z, तो B C X Y Z जो है रेगुलर पेंटागन है। आपको निकालना है यहां पर ई बी जेड का वैल्यू, और ये equilateral triangle भी है, ए बी ई equilateral triangle भी है। तो देखिए भाई बहुत सारे यहाँ पर रेगुलर फिगर्स दिए हुए हैं। square में हर एक एंगल जो है 90 डिग्री का होता है, equilateral triangle में हर एक एंगल जो है 60 डिग्री का होता है, ये आप जानते हैं, और पूरा का पूरा कोण जो है 360 डिग्री का होता है। अगर मैं ये वाला वैल्यू निकाल दूं तो काम बन जाएगा। हर एक पेंटागन में, रेगुलर पेंटागन में एक्सटीरियर एंगल, एक एक एक्सटीरियर एंगल जो होगा वो 360 डिग्री डिवाइडेड बाय 5 का होगा। इसको 5 से काटोगे तो 72 डिग्री। ये एक्सटीरियर एंगल है, ध्यान रखिएगा एक्सटीरियर एंगल। तो इंटीरियर एंगल क्या होगा, ये हो जाएगा 180 degree minus exterior angle 72 degree, मतलब ये 108 डिग्री होगा। तो ये वाला जो कोण यहाँ पर छोटा सा निकल के आया ये 108 डिग्री के बराबर है। यहां तक क्लियर हो गया। अब देखिए पूरा का पूरा जो ट्रायंगल, मतलब कि पूरा का पूरा कोण जो है ये पूरा का पूरा एक circle बनेगा, मतलब 360 डिग्री होगा, जिसमें से 60 गया, 90 गया और 108 गया, तो बचा हुआ जो है वो 360 डिग्री में से माइनस करने से आ जाएगा। इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो 150 डिग्री हो गया, और 360 डिग्री में से अगर मैं 150 माइनस करूं तो 210 डिग्री बचेगा। इस 210 में से 108 यहां चला गया, 108 को भी माइनस कर दो तो 2 यहां बच रहा है, ठीक, ये 0 बन जाएगा और 102 डिग्री होगा। मतलब ये जो कोण है ये 102 डिग्री के बराबर है। ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगर अब हम ट्रायंगल्स की बात करें तो ट्रायंगल्स को मैंने आपको डिटेल में समझाया है geometry में, तो यहां मैं बहुत ज्यादा डेप्थ में बातें नहीं करूंगा क्योंकि जितने डिटेल में मैंने आपको यहाँ एरियाज के बारे में भी, सिमिलर ट्रायंगल्स के बारे में बताया है, वो सारे चीज सफिशिएंट है आपके Mensuration के ट्रायंगल्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। हालांकि कुछ फॉर्मुलेस को हम रिवाइज जरूर कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ट्रायंगल की मैं बात करूं तो सबसे पहली बात आप यहां पर देख सकते हैं कुछ फॉर्मुलेस जिसके बारे में पहले भी हमने डिस्कशन किया हुआ है।
एक ट्रायंगल इस तरीके से दिखता है जिसमें कि ये जो ए एंगल है इसके पीछे वाले साइड को स्मॉल ए से रिप्रेजेंट किया जाता है, बी एंगल के पीछे वाले साइड को स्मॉल बी से, सी एंगल के पीछे वाले साइड को स्मॉल सी से। अगर मैं यहाँ पर हाइट दबाऊं, हाइट बनाऊं यहाँ पर, तो एच वन बना या एच टू बना या एच थ्री बना, हाइट अलग अलग बेस का, तो half into base into height, मतलब आधे गुणे आधार गुणे ऊंचाई जो होती है, ये त्रिभुज की क्षेत्रफल के बारे में बताता है हमें। तो हाफ ए एच वन लिख सकते हैं, हाफ बी एच टू लिख सकते हैं, हाफ सी एच थ्री लिख सकते हैं। साइन रूल वाले फॉर्मूले से हमने देखा था कि जो एच वन है इसको या तो आप सी साइन बी लिख सकते हैं एंगल बी के तहत, या बी साइन सी लिख सकते हैं एंगल सी के तहत। तो इसी एच वन को आप रिप्लेस करके या तो लिख लेंगे half A B sine C या half A C sine B. और इसी तरीके से तीसरा वाला कोण जो छूट गया वो ए छूट गया, क्योंकि आप देखिए यहाँ थोड़ा सा ए और बी को अगर मल्टीप्लाई किया जाए तो ए बी के साथ में बीच का एंगल साइन सी आ रहा है। ए सी को मल्टीप्लाई करें तो ए ये है, सी है, इसके बीच का एंगल बी आ रहा है, तो half A C sine B. B और सी को मल्टीप्लाई करें तो बी और सी के बीच का एंगल एंगल ए आ रहा है, तो यहां से half B C sine A आ जाएगा। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई? चलिए इसके बाद अगर पेरीमीटर की हम बात करें तो perimeter A plus B plus C होता है। A plus B plus C यानी इसके बाउंड्रीज को जोड़ने पर जो वैल्यू आता है वही पेरीमीटर कहलाता है, परिमाप कहलाता है। तो अर्ध परिमाप क्या होगा? अर्ध परिमाप को हम एस से डिनोट करते हैं, निरूपित करते हैं। एस बराबर A plus B plus C by two होता है। हीरोन्स फॉर्मूला के तहत किसी भी ट्रायंगल को का एरिया निकालना है, डेल्टा से रिप्रेजेंट होता है square रूट ऑफ एस, फिर S minus A, S minus B, S minus C, जिसमें ए बी सी इसकी भुजाएं हैं, एस जो है अर्ध परिमाप है। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अगर तीनों भुजाएं आपको किसी भी त्रिभुज का दे दिया जाए, आपको एरिया निकालना है, तुरंत आप हीरोन्स फॉर्मूला से इसको फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, हीरोन्स फॉर्मूला ये है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। ठीक, बाकी कुछ बातें जैसे equilateral triangle की मैंने बात की थी तो आपको बताया था root three by four A square जो होता है इसका एरिया होता है, पेरीमीटर थ्री ए होता है। बहुत सारे तरीके हैं, जैसे अगर यहाँ साइन सिक्सटी डिग्री लगा लें तो sine sixty degree root three by two होता है, और half into A into A करोगे multiplied by A square by four, इस तरीके से आप यहाँ पर root three by four A square लिख सकते हैं। इसी के तहत इसका पेरीमीटर जो होगा A plus A plus A three A हो जाएगा। अगर हाइट निकालना है तो हाइट हो जाता है भाई H is equal to A sine sixty degree, मतलब A root three by two, या अगर ए निकालना है तो हो जाएगा टू एच बाई थ्री। और अगर हाइट के टर्म्स में ही हम एरिया निकाल लें, क्योंकि देखिए ए बराबर टू एच बाई थ्री हो गया, अगर टू एच बाई थ्री यहाँ डालोगे तो चार चार कट जाएगा, रूट थ्री ऊपर वाला एक नीचे से कट जाएगा, तो यहाँ H square by root three जो है इसका एरिया निकल के आ जाएगा। अगर आप डायरेक्टली आपको इसके तहत निकालना है कि इसका हाइट के तहत अगर एरिया निकालना है तो H square divided by root three जो होता है ये भी आपको एरिया दे देता है बहुत तेजी से। तो हाइट के तहत भी एरिया निकालना आपको सीखना होगा। चलिए।
आइसोसेलेस ट्रायंगल की बात करें तो आइसोसेलेस ट्रायंगल में एरिया निकालना है तो सबसे पहली बात, जहां पर दो साइड्स इक्वल होते हैं, दो साइड जहां इक्वल होते हैं वहां पर जब आप ऑल्टीट्यूड बनाते हैं, ऐसे कंडीशन में ऑल्टीट्यूड ही मीडियन होता है। ये सारी चीज हमने कॉन्ग्रुएंसी में डिस्कस किया था सिमिलर ट्रायंगल्स वाले वीडियो में। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल में ही ऐसा होता है और equilateral triangle में, क्योंकि वो आइसोसेलेस ट्रायंगल का एक ऐसा फॉर्म है जिसमें ए और ए होने के साथ साथ बेस भी ए के बराबर हो। ऐसे में आप यहाँ 90 डिग्री लगाकर आप यहाँ पर हाइट निकाल सकते हैं। बेस अगर दिया हुआ है तो half into base into height से आपका एरिया निकल के आ जाएगा। केवल और केवल आइसोसेलेस ट्रायंगल में ही ऐसा होता है जहां पर आप इक्वल साइड्स के पॉइंट से अगर आप हाइट हाइट डालेंगे तो यही मीडियन बन जाता है। और equilateral triangle में सिमेट्रिक फिगर के होने के तहत वहां पर जो हाइट है वही आपका मीडियन बन जाता है, वही आपका एंगल बाइसेक्टर बन जाता है। सारी चीजें वहां पर कोइंसाइड हो जाती है सिमेट्रिसिटी की वजह से, ठीक। ये सारी चीजें मैंने आपको ट्रायंगल्स में जब हम geometry में डिस्कस कर रहे थे ये हम डिस्कस कर चुके हैं। तो आइए कुछ सवाल देखते हैं। Area of a triangle is one seven one one seven six, base and corresponding, uh, altitude are 3 and 4, what is the altitude of the triangle? तो हम जानते हैं भाई ये अगर ट्रायंगल है, इसका height A B C triangle है, डी यहाँ 90 डिग्री बना, इसके बेस को मैं मान लेता हूँ थ्री एक्स और हाइट को मैं मान लेता हूँ फोर एक्स। तो half into base into height three x into four x बराबर वन वन सेवन सिक्स होता है, करेक्ट। दो से काटोगे तो यहाँ दो आएगा, मतलब कि जो एक्स square है ये हो जाएगा one one seven six divided by six. छह से काटने पर एक बार कटेगा फिफ्टी सिक्स आ रहा है, नौ बार जाएगा फिफ्टी फोर से थर्टी सिक्स आ रहा है तो छह बार जाएगा। ये क्या है भाई, ये फोर्टीन का square है। फोर्टीन का square होने का मतलब एक्स का वैल्यू फोर्टीन आ गया। आपको निकालना क्या है सवाल में, find the altitude of the triangle. तो ऑल्टीट्यूड तो भाई यहाँ फोर एक्स था बराबर, इसके आधार और अनु, अनुपात संगत उसकी ऊंचाई, तो ऊंचाई जो है वो चार गुने थी, मतलब फोर एक्स उसकी ऊंचाई थी, एक्स का मान आ गया चौदह, तो यहाँ पर आप डाल देंगे इसको छप्पन बन जाएगा, फिफ्टी सिक्स इसकी हाइट रहेगी, ठीक है। D is the correct answer. Clear. तो फॉर्मूला के तहत Mensuration का जो डेप्थ है वो आपके मेंस में आता है SSC CGL के, उतना ज्यादा डेप्थ में आपको प्रीलिम्स में क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। हालांकि मैंने geometry और सारी चीजें जो आपको बताई है वो भी काफी होगा अगर आप डेप्थ में सारी चीजों को देखना चाहते हैं। geometry के सारे वीडियोस में मैंने थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट बताया, इन कॉन्सेप्ट के तहत भी आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे आपके प्रीलिम्स के लेवल के Mensuration वाले, ठीक है। A circle is inscribed in an equilateral triangle of side 24. What is the area of the square ins-, inscribed inside the circle? ये आपका equilateral triangle है, इसके अंदर एक circle है और इसके अंदर एक square छुपा हुआ है इस तरीके से। चलिए, तो सबसे पहली बात ये तो इन circle हो गया, इन circle हुआ कि नहीं, और इन circle का जो रेडियस होता है, इस रेडियस के बारे में हमने डिस्कस किया है, a divided by two root three जो है ये circle का रेडियस हो जाता है, होता है कि नहीं। तो अगर यहां से आपको इस त्रिभुज का यानी कि इस सॉरी वर्ग का आपको साइड मतलब कि, अ, एरिया निकालना है, तो सबसे पहली बात आपको समझना होगा इस वर्ग का साइड यदि x है ठीक, इसका रेडियस आर है, इसका रेडियस आर है, ये एक्चुअली 90 डिग्री पर कटता है और 90 डिग्री आइसोसेलेस ट्रायंगल में आप जानते हैं कि यहाँ पर one is to one is to root two के टर्म्स में आपका यहाँ पर रेशियोज रहते हैं। तो अगर ये आर है, आर है, मतलब जो एक्स होगा, एक्स का वैल्यू रूट टू आर होगा, मतलब इसमें रूट टू से गुणा कर दीजिए, यही आपके भुजा हो जाएगी। भुजा यानी कि इस वर्ग की भुजा। यहां तक क्लियर है। अगर वर्ग की भुजा इतनी है तो यहां पर इसमें 24 डाल दीजिए तो वर्ग की भुजा आ जाएगी कि 24 multiplied by root two divided by two divided by root three, ठीक है। तो 2 से ये कट जाएगा 12 बार। अगर वर्ग का क्षेत्रफल चाहिए, what is the area of the square, तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है साइड का square, मतलब 12 इंटू बारह, और रूट टू और रूट थ्री हट जाएगा तो दो बटा तीन आएगा। 3 से इसको काट देते हैं, 4 बार कटेगा, मतलब बारह इंटू आठ, बारह इंटू आठ होता है छियानवे, नाइन्टी सिक्स। सी जो है सवाल का सही उत्तर है। कुछ चीजों को मैंने यहाँ पर यूज किया जो मैंने आपको पहले भी बताया है, एक बार चाहें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनको कि कभी भी, ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल की भी बा-, बातें हमने कर, की चुकी, कर चुकी है कि यहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल जो है perpendicular square plus base square is equal to hypotenuse square होता है। लेकिन अभी यहाँ पर या तो आप half into P into B से इसका एरिया निकाल सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर ये वाला जो है अगर इसका वैल्यू एक्स दिया हुआ है आपको तो half into x H into x से भी आप यहाँ पर एरिया निकाल सकते हैं। लेकिन अभी जो थ्योरम मैंने आपको यूज किया उसमें आप कुछ चीजों को याद रखिएगा, जैसे कि यहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल में, आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल में वन वन रूट टू होता है, इसके बारे में पहले भी डिस्कशन किया है, साइन रूल में भी हमने डिस्कशन किया था, ट्रिग्नोमेट्री में भी हमने यूज किया था, तो उसके तहत चीजों को आप कनेक्ट करके पढ़िएगा, ठीक है। चलिए, साथ में 60 डिग्री, 30 डिग्री, 90 डिग्री वाले ट्रायंगल में साइन रूल के तहत आप जानते हैं 30 डिग्री के सामने 1 हुआ तो 60 डिग्री के सामने रूट थ्री, नब्बे डिग्री के सामने 2 होगा। तो यही कुछ छोटे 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 से चीजें हैं जिसको आपको ऐसे क्वेश्चंस में फटाफट कैसे कैलकुलेट करना है उसके लिए आप यहाँ पर उन चीजों को यूज कर सकते हैं, याद रख सकते हैं। If the area of equilateral triangle is 81 root three, what is the perimeter of the triangle? तो किसी भी equilateral triangle का area root three by four A square होता है, जो कि 81 रूट थ्री के बराबर है, तो रूट थ्री और रूट थ्री कट जाएगा। square रूट लेने पर यहाँ ए बचेगा, यहाँ 2 बचेगा, यहाँ पे इज इक्वल टू 9 बचेगा, इज इक्वल टू यहाँ पर 9 बचेगा, मतलब ए का वैल्यू जो है ये 18 होगा। ए का वैल्यू 18 है तो आपको पेरीमीटर आप जानते हैं थ्री ए होता है, तो तीन इंटू अट्ठारह कर लीजिए, तो पेरीमीटर जो है 54 हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए इस चीज का आप ध्यान रखिएगा कि कभी भी आप एक राइट एंगल ट्रायंगल की बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो शेडेड रीजन का ये पहला प्रश्न आप देख सकते हैं यहाँ पर, इसमें हो क्या रहा है, ये त्रिभुज जो है इसमें तीन तरफ से इस तरीके से आपने एक अर्धवृत्त बनाया, सेमी circle बनाया, और आपने जैसे ही ऐसा किया, देखिए एक ब-, इस पर जो सेमी circle बना है वो कुछ इस तरीके से बना है, यहाँ से स्टार्ट होकर ये इस तरीके से डायग्राम बना हुआ है, ठीक है। एक जो है आपका सेमी circle बना है इसके ऊपर, इसके ऊपर जो सेमी circle बना है वो कुछ इस तरीके से है, यहां से इस तरीके से, ठीक। और तीसरा जो सेमी circle बना है वो इसके ऊपर बना हुआ है, यहाँ तीसरे वाले साइड पर, मतलब इसको लिया आपने डायमीटर, इस तरीके से सेमी circle बनाया, तो बीच में कुछ शेडेड रीजन आ गया। ये जो शेडेड रीजन है, ये जो शेडेड रीजन है ये किसके बराबर होता है, इसका एरिया जो है वो जो एरिया होगा वो डायरेक्टली इस ट्रायंगल के एरिया के बराबर होता है, यहाँ जो एरिया निकल के आएगा उसके बराबर होगा। अब थोड़ा सा चौकन्ना रहिएगा, ऐसे इसलिए हो रहा है क्योंकि किसी भी ट्रायंगल में ऐसा नहीं होता, केवल राइट एंगल ट्रायंगल में होता है। आपको समझना होगा कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है क्योंकि 21, 28 और 35 इसका यदि मैं रेशियो लूं तो 7 से कटेगा तो 3 4 5 आ रहा है। राइट एंगल ट्रायंगल, केवल राइट एंगल ट्रायंगल में ऐसा होता है, कहीं पर भी नहीं। तो आपको इस ट्रायंगल का बस जो एरिया होगा वही यहाँ पर शेडेड रीजन के एरिया के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एरिया ऑफ जो ट्रायंगल जो है वही शेडेड एरिया का भी एरिया होगा, मतलब कि हाफ इंटू 21 मल्टीप्लाइड बाय 28। तो अगर मैं इसको 28 को का-, काटूं 14 से तो यहाँ पर 14 बार कटेगा ये, ठीक है, 2 से काटने पर 14 बार कटेगा, और यहाँ पर 14 मतलब कि यहाँ 4 टाइम्स, फिर 28 प्लस 1 294 जो है इसका एरिया हो जाएगा 294, ठीक। चलिए अब हम आते हैं quadrilateral में, चतुर्भुज में। चतुर्भुज के बारे में मैंने आपको क्या बता के रखा है कि चतुर्भुज का मतलब होता है जिसके 4 साइड्स होते हैं, 4 साइड्स होते हैं। तो इसमें अलग-अलग तरीके के यहाँ पर क्वेश्चंस हमको डील करने हैं। पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, quadrilateral जो है जिसमें एबीसीडी है, एंगल सी 72 डिग्री का है, एंगल डी जो 28 डिग्री का है, bisector of angle A and angle B meet at O, what is the measure of angle AOB। तो समझते हैं इसको कि इस तरीके के प्रश्न में हमें कैसे इसको सॉल्व करना है। तो आइए समझते हैं यहाँ पर हम quadrilateral के बारे में। quadrilateral जो होता है चतुर्भुज इस तरीके से दिखता है, इसका डायरेक्टली कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि एक विकर्ण को जोड़कर, जैसे बीडी को हमने जोड़ दिया, एबीसीडी एक quadrilateral चतुर्भुज है, एक विकर्ण को हमने जोड़ दिया, यहाँ पर इस ट्रायंगल का एरिया यानी ट्रायंगल ए बी डी का एरिया और स-, साथ में ट्रायंगल सी बी डी का एरिया, इन दोनों को अलग-अलग तरीके से आप जोड़ सकते हैं क्योंकि यहाँ से हाइट एच वन, यहाँ से हाइट एच टू निकाला जा सकता है। बी डी जो है यहाँ पर एक, अ, विकर्ण बन जाएगा। इस तरीके से आप दोनों का अगर एरिया निकाल पाए तो दोनों का एरिया कंबाइन करके आप यहाँ पर इसका फॉर्मूला निकाल सकते हैं इस तरीके से। तो बी डी अगर यहाँ पर कॉमन दिया है तो एच वन एच टू दोनों में जो है बाहर निकल जाएगा क्योंकि बी डी यहाँ भी, बी डी यहाँ भी है, तो half into B D into H one plus H two divide by two, इस तरीके से आप एरिया निकाल सकते हैं। दूसरी बात, अभी जो प्रश्न की बात हम कर रहे हैं वहां पर थोड़ा सा आप चौकन्ना रहिएगा।
कि यहाँ पर जैसे एंगल बाइसेक्टर की बात हुई, जैसे कि सपोज करिए इस फिगर को थोड़ा अच्छे से समझिएगा, अगर ए बी सी डी एक साइक, एक quadrilateral है, अगर एंगल सी का बाइसेक्टर और एंगल डी का बाइसेक्टर पॉइंट एफ पर मिला और आप सी एफ डी निकालने जाएँगे तो सी एफ डी कुछ और नहीं होगा, angle A plus angle B का आधा हो जाएगा। बात समझ रहे हैं? Angle A plus angle B का जो आधा है वो एंगल सी एफ डी होगा और angle C plus angle D का जो आधा है वो एंगल ए ई बी होगा। प्रूफ जानना चाहते हैं तो ऐसे समझ लीजिए, A plus B plus C plus D जो है 360 डिग्री के बराबर होगा। अब एंगल ए ई बी की यदि मैं बात करूँ, ए ई बी क्या है? ए ई बी इस ट्रायंगल को आप देखना, ए ई बी में आप देखेंगे तो 180 degree minus angle A by two minus angle B by two, इस तरीके से लिख सकते हैं। और एक A by two plus B by two है ना, अगर 180 डिग्री की बात हो रही है तो मैं यहाँ पर 360 बटे दो को 180 डिग्री लिख सकता हूँ, यानी A by two plus B by two plus C by two plus D by two. यहाँ से A by two plus B by two तो कट ही गया, बचा C plus D by two, मतलब angle C plus angle D by two जो है वो एंगल ए ई बी के बराबर होगा। ठीक है, angle A plus angle B का जो आधा है वो angle B, C F D के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पर ए ई बी का वैल्यू लिख सकते हैं, angle C plus angle D by two. वैसे ही एंगल सी एफ डी की बात करें तो angle A plus angle B का आधा हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट डाउन करिएगा। ठीक, और साथ में आप ये भी समझिए कि angle A E B plus angle C F D को अगर मैं जोड़ूं, दोनों को जोड़ दूँ तो A plus B plus C plus D divided by two होगा, जो कि 180 डिग्री आएगा। मतलब यहाँ जो अंदर वैल्यू बनती है, यहाँ जो अंदर ट्रायंगल बनता है, ये एक साइक्लिक quadrilateral बनता है, चक्रीय चतुर्भुज बनता है, क्योंकि ऑपोजिट साइड का सम 180 डिग्री हो गया तो ये एक चक्रीय चतुर्भुज बन गया। ठीक है, चलिए इसी के तहत अब इस सवाल को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए दिया हुआ है एक quadrilateral है जिसमें ए बी सी डी में आपको दो एंगल दिए हुए हैं, ठीक, एंगल सी और एंगल डी, तो ए बी सी और डी। एंगल सी जो है 72 डिग्री है, एंगल डी जो है 28 डिग्री है, दोनों एंगल आपको दे दिए गए। तो एंगल ए और एंगल बी का बाइसेक्टर ओ पर मिलता है, एंगल ए का बाइसेक्टर एंगल बी का बाइसेक्टर ओ पर मिलता है। एंगल ए ओ बी का मेजर निकालना है, तो ए ओ बी का शॉर्ट ट्रिक क्या है? ए ओ बी होता है angle C plus angle D का आधा, angle C plus angle D का आधा होता है, मतलब कि 72 डिग्री प्लस 28 करोगे तो 100 डिग्री आ जाएगा, और 100 डिग्री का आधा कर लेंगे, ठीक, 100 डिग्री का आधा कर लेंगे तो 50 डिग्री इसका वैल्यू हो जाएगा, 50 degree is the correct answer. तो सी है सवाल का सही उत्तर। ठीक है, आशा करता हूँ इस सवाल आपको समझ में आएगा। एंगल बाइसेक्टर है ये, कोण समद्विभाजक, और कोण समद्विभाजक अगर आप ए और बी से जो दो कोण समद्विभाजक है जहाँ मिले वहाँ पर जाकर जो कोण बना इसकी बात कर रहे हैं, तो बाकी दोनों साइड, बाकी दोनों एंगल जो है इनका योगफल करके बटे में दो कर लीजिए, यही आपका आंसर होगा।
quadrilateral ABCD है, E is a point in the interior such that DE and CE are the bisectors of angle D and angle C. Angle B बराबर इतना, एंगल DEC बराबर 80, तो एंगल ए कितना है। चलिए पहले तो डायग्राम बनाना बहुत जरूरी है, बिना डायग्राम के आप सवाल को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो A, B, C और D, ठीक। E एक पॉइंट है इंटीरियर में सच दैट DE और CE बोला गया, DE और CE जो है एंगल बाइसेक्टर्स है इसके। साथ में बोला गया एंगल B जो है 82 डिग्री का है, मतलब ये आपका 82 डिग्री का दिया हुआ है। और दिया हुआ है DEC जो है, ये जो DEC है इसका वैल्यू आपको 80 डिग्री दिया हुआ है। तो बताइए इसका वैल्यू क्या होगा, एंगल ए का वैल्यू। तो हम ये बात जानते हैं कि इन दोनों को जोड़कर आधा करने पर ही आता है। मतलब आप ये भी तो समझ सकते हैं कि जो 80 डिग्री है वो इन दोनों का एवरेज होगा। बात समझ रहे हैं? देखिए जो DEC होता है ना, एंगल DEC, ये होता है angle A plus angle B का आधा, angle A plus angle B का आधा। पूरा का पूरा सॉल्व नहीं करना है हमको, ये मतलब कि एक तरीके से एवरेज हो गया इन दोनों का, ऐसा कह सकते हैं। और अगर ये एवरेज हुआ, डिविएशन लगाइए कि अगर 80 डिग्री इसका एवरेज है तो ये भी 80 होना था, ये भी 80 होना था, क्योंकि 80 से 2 ज्यादा ले गया ये, तो ये 80 से 2 कम ले जाएगा, मतलब 78 डिग्री इसका वैल्यू होगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? पूरा सॉल्व करना चाहते हैं, बिल्कुल सॉल्व करिए कि इसका वैल्यू 80 डिग्री है, एंगल ए फाइंड करना है, एंगल बी 82 डिग्री है, तो 2 यहां पर आ जाएगा तो बन जाएगा 160 डिग्री, 160 डिग्री। तो यहां से एंगल ए हो जाएगा 160 डिग्री माइनस का 82 डिग्री, मतलब कि कितना, तो बन जाएगा 78 डिग्री। ठीक है, पूरा भी सॉल्व कर सकते हैं बट उसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि एवरेज में कुछ चीज डिविएशन हमने सीखा था, उसको आप डायरेक्टली यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये एवरेज का ही फॉर्मूला लग रहा है यहाँ। चलिए अगला सवाल यहाँ पर आपकी स्क्रीन के ऊपर है। इस प्लॉट का एरिया आपको निकालना है, ये एक तरीके से quadrilateral यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक, इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा यहाँ पर समझिएगा कि आपको यहाँ पर सारे साइड्स दिए, तो या तो आप हीरोज फॉर्मूला से इसका एरिया निकाल लीजिए, इसका एरिया निकाल लीजिए। उससे भी पहले आपको समझ में आना चाहिए कि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, इसका वैल्यू 25 और इसका वैल्यू 25 है। आइसोसेलेस ट्रायंगल का एरिया निकालना बहुत आसान है। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से एक परपेंडिकुलर बना सकते हैं, और परपेंडिकुलर जो है क्योंकि इक्वल साइड्स वाले साइड से आप परपेंडिकुलर ड्रॉप कर रहे हैं, तो ये परपेंडिकुलर इसको दो हिस्सों में बांटेगा, बराबर बराबर हिस्सों में। तो अगर मैं मान लूं कि ये पॉइंट ई है, तो ये जो डी ई और बी है दोनों के दोनों 20 और ये 20 बनेगा, और 20 और 25 देखते साथ समझ में आता है कि ये 15 होगा, क्योंकि हम ये जानते हैं 3 4 5 ट्रिपलेट होता है, और यहाँ 4 का 5 गुना करके 20 लिखा गया और 5 का 5 गुना करके 25 लिखा हुआ है, तो इसका भी 5 गुना करोगे तो 15 यहाँ पर आ जाएगा, मतलब ये जो हाइट है 15 होगा। तो जो BCD triangle है, ट्रायंगल BCD का एरिया निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, ये हो जाएगा हाफ इंटू बेस यानी कि 40 मल्टीप्लाइड बाय 15, तो यहाँ से जो वैल्यू आ जाएगा ये हो जाएगा 300 जो है इसका एरिया हो गया, ठीक है, 300 इसका एरिया हो गया मीटर square में। अब इस वाले ट्रायंगल का एरिया के लिए या तो आप हीरोज फॉर्मूला लगाइए या समझिए यहाँ पर कि साइड जो दिया है वो ट्रिपलेट है, 24, 32 और 40 दिया है, ये ट्रिपलेट है। अगर मैं इसे 8 से काटूं, 8 से काटूं तो 3 आएगा, यहाँ पर 4 आएगा, यहाँ 5 आएगा, मतलब 3 4 5 फिर से ट्रिपलेट वैल्यू सेट करके रखा हुआ है। तो इसका एरिया जो है ये एक्चुअली 90 डिग्री हो जाएगा। और राइट एंगल ट्रायंगल में आप जानते हैं एरिया जो होता है हाफ इंटू 24 इंटू 32 होता है, तो इससे आपके एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीडी आ जाएगा, ये बन जाएगा हाफ इंटू 24 मल्टीप्लाइड बाय 32। अगर मैं इसे काटूं 12 बार कटेगा, मतलब 360 प्लस 24 यानी 384 इसका एरिया हो गया। तो 384 इस ट्रायंगल का एरिया आ गया और बीसीडी का एरिया अलग से आपने 300 निकाल के रखा हुआ है, तो दोनों को जोड़ लेते हैं, ओवरऑल एरिया आ जाएगा 684 का, ओवरऑल एरिया आ जाएगा 684 का, मतलब डी जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। अब आते हैं हम वर्ग पे। वर्ग जो है एक स्पेशल quadrilateral है जिसमें सारे के सारे जो साइड्स हैं वो इक्वल होते हैं और सारे के सारे एंगल्स इक्वल होते हैं। मतलब ये इक्वल इक्वल है, मतलब ये ए होगा तो ये भी ए होगा, ये ए होगा और ये भी ए होगा। इसके डायगोनल्स भी इक्वल होते हैं, 90 90 डिग्री पर काटते हैं, तो सारे क्वाड्रेंट यहाँ पर सारे, सारे के सारे जो छोटे छोटे ट्रायंगल्स है ये, ये कॉन्ग्रुएंट भी हो जाते हैं। ठीक है, चलिए समझिएगा ये square है, इसका एरिया जो होता है ए square होता है, मतलब साइड का square, या अगर विकर्ण आपको दिया है तो विकर्ण का square का आधा हो जाता है क्योंकि विकर्ण बराबर रूट टू ए होता है। पेरीमीटर फोर ए हो जाएगा, साथ में एरिया जो होता है छोटे छोटे ट्रायंगल का सारे का एरिया इक्वल होता है, साथ में कॉन्ग्रुएंट भी होते हैं। डायगोनल जो होता है एक दूसरे को बाइसेक्ट करने के साथ साथ यहाँ पर परपेंडिकुलर भी होते हैं एक दूसरे से। सिमेट्रिक फिगर है तो 90 डिग्री बनेगा, परपेंडिकुलर भी होगा, बाइसेक्ट भी करेंगे, मतलब ओ ए बराबर ओ सी होगा, ओ बी ओ डी बराबर ओ बी होगा, साथ में ये बी डी और ए सी जो एक दूसरे के परपेंडिकुलर भी होंगे। तो ये तो हो गया भाई वर्ग। वर्ग की बात कर लेते हैं। दिया हुआ area square and an equilateral triangle are drawn on the same base, ठीक है, find the ratio of their area. Same base का मतलब एक का एरिया ए square होगा तो दूसरे का area root three by four A square होगा, square का और equilateral triangle का। ए square ए square कट गया, 4 को दूसरे तरफ भेज देते तो चार अनुपात रूट थ्री हो जाएगा इसका एरिया। ठीक, तो सिंपल है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। यहां पर दिया गया है आपको square is inscribed in a circle, if one side of the triangle is A, what is the area of the square. तो इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कशन किया। अगर ये ए है तो यहां जो रेडियस होगा इस रेडियस का वैल्यू डायरेक्टली हम जानते हैं A divided by two root three. इसके बारे में हमने डिटेल में डिस्कशन किया है, जब हम मीडियन भी पढ़ रहे थे वहां पे भी हमने डिस्कशन किया, इन circle डिस्कशन कर रहे थे वहां भी हमने डिस्कशन किया, ठीक है। सेंटर्स ऑफ ट्रायंगल में हमने डिटेल में इसके बारे में डिस्कशन किया है। और अगर ये इतना है तो जो एक्चुअली यहां पर इसका साइड जो होगा, square का जो साइड होगा एक्स, ये बराबर हो जाएगा रूट टू आर के, क्योंकि ये भी आर है ये भी आर है, और ये 90 डिग्री पर काटते हैं तो पच-, पैंतालीस पैंतालीस और 90 वाला ट्रायंगल है, यानी one is to one is to root two. तो x बराबर कुछ और नहीं होगा, x बराबर रूट टू आर होगा, मतलब इसमें भी रूट टू मल्टीप्लाई कर लेना, ठीक। साइड का square होता है एरिया ऑफ द square, मतलब इसका square करोगे तो ए square मल्टीप्लाइड बाय 2 आएगा, ये बन जाएगा 4 और ये बन जाएगा 3। एक से काटोगे तो 2 आएगा, मतलब ए square बाय 6 इसका आंसर होगा। ए square डिवाइडेड बाय 6 मतलब जो है A is the correct answer for this question, ठीक है। चलिए अब आते हैं भाई rectangle पे, आयत पे। तो आयत की बात करें तो आयत में ऑपोजिट साइड इक्वल होता है, यानी ये एल है तो ये एल होगा, ये बी है तो ये बी होगा, साथ में सारे एंगल जो है 90 डिग्री के बराबर होते हैं। तो यहां पर विकर्ण जो है एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, यानी कि बराबर बराबर हिस्सों में काटते हैं, यानी कि ओ बी बराबर ओ डी और ओ ए बराबर ओ सी तो होता है, लेकिन 90 डिग्री पर नहीं काटते, ठीक। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। एंगल जो होते हैं वो बाइसेक्ट भी नहीं होता। यहां पर अगर एंगल थीटा बना है तो ये 90 डिग्री माइनस थीटा होगा, ऐसा पिछले वाले में नहीं हो रहा था। अगर यहाँ 45 बना तो 45 45 45 बराबर बराबर पे कटेंगे ये, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता। यहाँ अगर ये थीटा बना तो 90 डिग्री माइनस थीटा यहाँ पर बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं वो ऑपोजिट वाले होते हैं, A O B congruent to C O D होगा, B O C congruent to D O A होगा, ठीक। बात करें इसके एरिया की तो एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, मतलब इसके भुजाएं का गुणनफल। साथ में इसका जो डायगोनल होता है होता है square root of L square plus B square, मतलब ये एल square है बी square है, डायगोनल जो है L square plus B square का square रूट होगा। राइट एंगल ट्रायंगल के तहत सेम चीज यहां पर हम यूज करके डायगोनल निकाल सकते हैं। आइए एक दो सवाल देखते हैं। यहां पर पहला सवाल दिया हुआ है, in the given figure given below is obtained by folding a rectangle, the total area of the figure is 144 square metre. Had the rectangle not been folded, the current overlapping part would have been a square. What is the original area of the unfolded rectangle? तो देखिए यहां से आपको बताना है अनफोल्डेड rectangle का पूरा का पूरा ओरिजिनल एरिया क्या होगा। टोटल एरिया जो फिगर का यहां पर दिखाई दे रहा है, विजिबल जो है टोटल एरिया, यानी यहां से लेकर यहां तक का जो टोटल एरिया है ये 144 square सेंटीमीटर। सवाल में बोल रहा है कि आप इसको वापस ओपन कर दें, खोल दें, ये फोल्ड है, फोल्डेड है, खोल देंगे तो वापस इस तरीके से आएगा। देखिए मजे की बात यह है कि यहां जो एरिया था, नीचे वाला जो एरिया था, ये वाला एरिया, इसको घुमा के आपने यहां पर ले आए, लेकिन एक्स्ट्रा जो एरिया निकल के आया वो इतना छोटा सा जो एरिया है, जिसको मैं अभी ग्रीन कलर में कर देता हूं, ये वाला एरिया एक्स्ट्रा निकल के आ रहा है।
ठीक है, ये अगर 6 है तो इसका विड्थ भी 6 होगा, मतलब समझिए यहाँ एक्चुअली जो एक्स्ट्रा एरिया निकला वो एक इस तरीके से यहाँ पर जो एक्स्ट्रा एरिया है यही निकला है। मतलब 144 में बस आपको ये वाला ग्रीन वाला एरिया जोड़ना है तो टोटल एरिया यहाँ पर निकल के आ जाएगा कि यहाँ पर जो ये बड़ा सा rectangle है इसका एरिया क्या है। तो ये डायरेक्टली क्या होगा, हाफ इंटू, एक्चुअली ये square है, सिक्स इंटू सिक्स करने पर square आ रहा है, इसका आधा होगा मतलब 18, तो इसमें बस आपको 18 जोड़ना है तो 2 आएगा यहाँ पर, ठीक है, सिक्स, वन सिक्सटी टू जो है टोटल एरिया हो जाएगा। तो सी जो है सवाल का सही उत्तर है। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप चाहे तो पूरा का पूरा भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि यहां से यहां तक का लेंथ क्या है, लेकिन उसकी कोई जरूरत नहीं है। डायरेक्टली आप देखिए कि ये जो ग्रीन वाला एरिया बस ये एक्स्ट्रा निकल के आएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, a rectangular grassy plot of one one ten metre by sixty five metre has a gravel path of 2.5 metre wide all around it on the inside. ठीक है, find the cost of gravelling at 80 paise per square metre. देखिए समझिएगा, यहाँ पर इस तरीके का एक डायग्राम बना हुआ है, ठीक, जिसमें ये 110 बाय 65 मीटर का बना हुआ है, ठीक है। अब इसमें हमने क्या किया, 2.5 मीटर का यहां पर हर तरफ से हमने इसको छोटा कर दिया और यहां पर हमने ग्रेवलिंग किया हुआ है, मतलब इसके बाउंड्रीज पर, मतलब ये भी लंबाई 2.5 मीटर की होगी, 2.5 मीटर की, और ये वाली जो लंबाई है ये भी 2.5 मीटर्स की होगी, साथ में ये भी 2.5 मीटर की होगी 2.5 मीटर्स, और साथ में ये वाली जो लंबाई है ये भी 2.5 मीटर की होगी 2.5 मीटर्स। तो यहां पर एक्चुअली अंदर में एक rectangle और निकल के आ गया। इस rectangle की यदि मैं बात करूं तो पूरा का पूरा 110 था, ढाई यहां ढाई यहां, टोटल 5 आप कम कर रहे हो, मतलब यहां 105 मीटर आएगा। ढाई यहां ढाई यहां कम कर रहे हो तो 60 में इतना कम होगा, मतलब कितना हो जाएगा, ये 65 कम करोगे तो 60 बन जाएगा, 60 मीटर्स। मतलब जो ग्रेवल है, ये जो ग्रेवल वाला एरिया है, इस ग्रेवल वाले एरिया की थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। ये जो ग्रेवल वाला जो एरिया है इसका आपको कॉस्ट निकालना है, ठीक है। तो इसका एरिया एक्चुअली होगा क्या, मैं ये कह सकता हूं कि बाहर वाले rectangle में से अंदर वाले rectangle का एरिया यदि माइनस कर दिया जाए तो जो एरिया निकल के आएगा वही ग्रेवल का एरिया होगा। और इस ग्रेवल के एरिया में अगर आप यहां पर 80 पैसे पर मीटर square के हिसाब से इसको मल्टीप्लाई कर दे तो कॉस्ट निकल के आ जाएगा। तो पहले आप यहां पर ग्रेवल का टोटल जो एरिया है उसको निकाल लेते हैं, ठीक है। ठीक है, area of the gravel path पहले आपको निकालना होगा। एरिया ऑफ पाथ ये बराबर होगा बाहर वाले rectangle का एरिया जो कि होगा 110 मल्टीप्लाइड बाय 65 माइनस अंदर वाले rectangle का एरिया हो जाएगा जो कि हो जाएगा 60 मल्टीप्लाइड बाय 60 मल्टीप्लाइड बाय कितना, 105।
ठीक, इसका वैल्यू आपको निकालना है। तो बताइए भाई कितना आएगा, 11 से मल्टीप्लाई करना है तो देखिए चलिए जो चीज़ कॉमन है उसको बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, जैसे 10 और यहाँ का 5, 50 को बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है, 50 को बाहर निकाल लेते हैं तो यहाँ 11 बचेगा और यहाँ पर मैंने 10 निकाला, 5 निकाला तो 13 बचेगा। यहाँ से मैंने 10 निकाला, यहाँ से मैंने 5 निकाला तो 21 बचेगा, ठीक। अब थोड़ा सा सिंपल लग रहा है, 50 ये हो जाएगा 143 माइनस का 126, ठीक, तो माइनस करेंगे तो 13 में से 6 गया, बचा यहाँ पर 7, ये 3 बन गया, 13 में से 12 गया तो बचा 17, तो बन रहा है 850। ये तो भाई एरिया है मीटर square में, और प्रत्येक यहाँ पर जो एरिया दिया हुआ है ये आपका 80 पैसे के हिसाब से दिया हुआ है, तो 80 पैसे मतलब कि रुपया में कन्वर्ट करेंगे, रुपीज में आंसर है, तो 8/10 से आपको मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है, जीरो जीरो कट गया तो बन जाएगा कितना, 40, 64 प्लस 4 करोगे 68 आएगा, छः छः सौ अस्सी रुपये जो है इतना कॉस्ट लगेगा इसकी ग्रेवलिंग के लिए। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आएंगे यहाँ पर समांतर चतुर्भुज यानी कि parallelogram की बात करते हैं। parallelogram में होता क्या है, ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होते हैं और इक्वल होते हैं। तो यहाँ parallelogram में ये ऑपोजिट साइड्स जो है इक्वल होंगे, यानी ए बी सी डी यदि parallelogram है तो ए बी जो है ये पैरेलल हो जाएगा सी डी के, साथ में ए डी जो है ये पैरेलल हो जाएगा बी सी के, मतलब इसके साथ साथ ए बी जो है वो इक्वल हो जाता है सी डी के और बी सी जो है इक्वल हो जाता है डी ए के। ये कुछ बातें हैं parallelogram की कि ऑपोजिट साइड्स इक्वल होने के साथ साथ पैरेलल है। तो यहाँ पर क्या चीजों का हमें ध्यान रखना है उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। चलिए तो parallelogram के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। यहाँ दिया A B parallel to C D, तो A B parallel to C D है, इसका एरिया यदि निकालना है तो ए का लेंथ आप देख लीजिए ए है, यहाँ का हाइट जो है एच वन है, ठीक। उसी प्रकार अगर यहाँ पर बी बेस लेकर आप हाइट एच टू ले लें तो बी इंटू एच टू भी यहाँ पर एरिया दे देगा। या तो आप ए के साथ यहाँ पर दोनों के बीच का लेंथ ले लीजिए एच वन, बी के साथ दोनों के बीच का हाइट ले लीजिए एच टू। पेरीमीटर होता है two into A plus B. अब अगर ये parallelogram, ये parallelogram है, अगर मैंने बेस यहाँ पर ले लिया सी डी को और यहाँ पर एक ट्रायंगल मैं इस प्रकार बनाऊं कि ट्रायंगल की जो ऊपर वाली जो पॉइंट है दूसरे साइड पर जाकर इसका पॉइंट लाई करे तीसरा पॉइंट, तो यहां से जो एरिया ऑफ द ट्रायंगल होगा वो यहाँ पर parallelogram का आधा होगा। क्योंकि देखिए इसका जो एरिया होता है हाफ ए एच वन होता है और इसका एरिया ए एच वन होता है, इसलिए जो ट्रायंगल बनेगा यहाँ पर parallelogram का आधा एरिया के बराबर होगा। तो आप लिख सकते हैं ईसीडी जो ट्रायंगल है ये parallelogram का आधा एरिया होता है। क्लियर? चलिए इसके तहत कुछ पॉइंट्स को आप नोट डाउन करिएगा कि यहाँ पर D one square plus D two square जो होता है ये two into A square plus B square होता है, मतलब इसके डायमीटर वन का square प्लस डायमीटर टू का square बराबर two into A square plus B square होता है। ये आप नोट डाउन करिएगा, डायमीटर वन डायमीटर टू के इक्वल नहीं होता है यहाँ पर।
साथ में अगर ये थीटा है, ठीक है, तो यहाँ वाला एंगल 180 डिग्री माइनस थीटा होगा। ये केवल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, 90 डिग्री पर बाइसेक्ट नहीं करते, साथ में एंगल बाइसेक्ट नहीं करते। जो अल्फा है ये बराबर बीटा के नहीं होगा, ठीक है। ये कुछ पॉइंट्स है, आप यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं। एरिया जो होगा, इसका एरिया बराबर इसका एरिया, इसका एरिया बराबर इसका एरिया, साथ में कॉन्ग्रुएंट होंगे, A O B congruent to C O D, A O B, A O D congruent to C O B, ठीक है। ऑपोजिट ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट, साथ में इसका एरिया भी इक्वल होगा। चलिए ये कुछ बातें हो गई, समझते हैं। यहाँ पर पहला यहाँ पर प्रश्न दिया, parallelogram has sides 15 and 7 centimetre long, length of one diagonal is 20, what is the area of the parallelogram. तो एक parallelogram है, आपको इस तरीके से दिया हुआ है, ठीक है, जिसमें कि आपको बोला गया A B C D suppose करिए parallelogram है, अगर ये साइड 15 है, ये 7 है, तो ये भी 15 और ये भी 7 होगा। एक डायगोनल की लंबाई आपको दी हुई है 20, आपको बोला गया है यहां पर कि इसका क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो देखिए बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि यहां पर 20 है, यहां 15 है, यहां पर 7 है। कोशिश हम ये करेंगे कि पहले आधे ट्रायंगल, क्योंकि देखिए ये जो डायगोनल है ना, ये डायगोनल यहाँ पर दो बराबर बराबर ट्रायंगल्स बना देता है, तो एक ट्रायंगल का एरिया निकाल लेते हैं हीरोज फॉर्मूला से, तो पूरे के पूरे यहाँ पर parallelogram का एरिया निकल के आ जाएगा। या ऐसे भी समझ सकते हैं कि इस parallelogram में ये बेस है, तो इसका जो एरिया होगा, इसका जो एरिया होगा उसका दुगना एरिया पूरे parallelogram का होगा। ये अभी अभी हमने सीखा। तो देखिए एरिया निकालना है बहुत सारे तरीके, हीरोज फॉर्मूला लगा लेते हैं ट्रायंगल एबीसी में। एबीसी में यदि मैं एस की बात करूं तो एस हो जाएगा सात प्लस पंद्रह प्लस बीस का आधा, तो 42 हो गया, 42 का आधा यानी 21। तो एरिया जो होता है ये होता है 21 मल्टीप्लाइड बाय 21 माइनस 7 मतलब 14, 21 माइनस ऑफ 15 मतलब कि यहां पर आ जाएगा 6, ठीक, और 21 माइनस 20 मतलब 1। तो देखिए इसमें जो है 7 छुपा हुआ है, 7 इंटू तीन छुपा हुआ है, इसमें जो है 7 इंटू दो छुपा हुआ है, और ये 6 जो है इसको मैं 2 इंटू तीन लिख सकता हूं। अब देखिए 7 दो बार है, एक बार बाहर आ जाएगा, 3 दो बार है, एक बार बाहर आ जाएगा, 2 दो बार है तो 2 एक बार बाहर आ जाएगा, तो ये 6 इंटू सेवन मतलब 42 इसका एरिया, मतलब 42 जो है इसका एरिया है, इसका एरिया 42 है, तो पूरे पूरे parallelogram का जो एरिया है 42 मल्टीप्लाइड बाय 2 हो जाएगा, ये हो जाएगा 84 पूरे parallelogram का एरिया। क्लियर? तो आधे का एरिया निकाल लिया, फिर उसका डबल कर देंगे तो parallelogram का एरिया निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, the longer side of the parallelogram is 14.3, distance between them is 4.4, if the distance between the shorter side is 5.2, what is the length of the shorter side of the parallelogram. तो देखिए आप याद रखिए ए एच वन बराबर बी एच टू होता है। आपको बोला गया कि यहां पर पहला वाला जो, क्योंकि देखिए अगर एक parallelogram मैं बना दूं इस तरीके से, समझिएगा, अगर ये ए है इसका हाइट एच वन, ये बी है इसका हाइट एच टू, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पर बोला गया है कि बड़ा जो साइड है इसका लेंथ है 14.3, इसके बीच की दूरी जो है 4.4 है। छोटे वाले की आपको लेंथ निकालनी है और डिस्टेंस दिया है 5.2, तो 5.2 यहां लिख लेते हैं, इसका यहां पर जो लेंथ है उसको बी मान लेते हैं। तो एक डेसिमल को यहां से हटा देते हैं, एक डेसिमल को यहां से हटा देते हैं। 13 से काटोगे ये 4 बार कटेगा, 13 से काटोगे 11 बार कटेगा, 4 से काटोगे तो एक दशमलव एक बार कटेगा, मतलब बी जो है 11 का square हो गया 121, क्योंकि एक दशमलव माने तो एक दशमलव यहाँ पे लग जाएगा। 12.1 जो है इसका सही उत्तर है। क्लियर है, समझ में आ रहा है कैसे हम यहाँ पर parallelogram के फॉर्मूलेस के तहत इसके सवालों को लगा सकते हैं। अब आते हैं हम rhombus में। rhombus में ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होने के साथ साथ सारे साइड्स इक्वल हो जाते हैं, मतलब ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, ये भी होगा, और साथ में ये पैरेलल होगा, ये इसके पैरेलल, ये इसके पैरेलल। तो A B C D rhombus है तो ए बी जो है पैरेलल टू सी डी होता है, B C parallel to D A होता है, साथ में ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए बी हो जाता है। ठीक, तो समझिएगा rhombus में इसका एरिया निकालना है तो यहां पर ए एच वन यहां भी होगा, ए एच यहां भी आएगा, दोनों में साइड इक्वल हो गया तो दोनों साइड का डिस्टेंस भी सेम होगा, दोनों में एच आएगा। साथ में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है यहां पर नोट डाउन करना कि यहां जो डायगोनल होते हैं, डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करने के साथ साथ 90 डिग्री पर काटते हैं, मतलब ये आपका 90 डिग्री बनेगा यहाँ पर। तो ये डी वन का square, D one by two का square plus D two by two का square बराबर ए square हो जाता है पाइथागोरस थ्योरम से। तो D one square plus D two square बराबर फोर ए square हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, इसको नोट डाउन करिएगा। एरिया जो होता है half D one D two होता है। अगर दोनों डायगोनल दे दिए गए तो आप half D one D two से इसको प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि quadrilateral का पहला फॉर्मूला हमने यही देखा था कि अगर आप यहां से दोनों हाइट को निकाल सकते हैं तो दोनों हाइट का सम जो है वो दूसरा डायगोनल बन गया। पहला डायगोनल जो है वो डी वन है, बाकी दोनों साइड का हाइट क्योंकि ये परपेंडिकुलर है तो जो एच वन रहेगा प्लस एच टू रहेगा वो दूसरा डायगोनल ही बन गया, मतलब half D one D two से आपका एरिया निकल जाएगा। ठीक, तो ये कुछ फॉर्मूलेज हैं जो आपके हेल्प करेंगे rhombus के फॉर्मूलेज को सॉल्व करने के लिए। ठीक, यहां पर आप समझ लेना कि ये अगर थीटा बना तो 90 डिग्री माइनस थीटा, ये थीटा 90 डिग्री माइनस थीटा, ये थीटा 90 डिग्री माइनस थीटा, ये थीटा 90 डिग्री माइनस थीटा, सारे के सारे जो ट्रायंगल्स है छोटे छोटे ये कॉन्ग्रुएंट होते हैं एक दूसरे से। साथ में इनका एरिया जो होता है 1/4 हो जाता है पूरे के पूरे rhombus के एरिया का। ठीक, तो ये कुछ बातें हो गई। अब आते हैं सवाल देखते हैं यहाँ पर rhombus से रिलेटेड एक दो सवाल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। डायगोनल जो है होता है rhombus का, पहला 14 है, दूसरा 48 है। आपको बताना है पेरीमीटर। तो rhombus कुछ इस तरीके से दिखता है, ए बी सी डी।
यहां पर अगर मैं डायगोनल को मिला दूं तो डायगोनल जाकर पॉइंट ओ पर मिल रहा है। छोटा डायगोनल को अगर मैं 14 कहूं तो यहां पर इसका वैल्यू 7 होगा, इसका वैल्यू भी 7 होगा। बड़े डायगोनल को अगर मैं 48 कहूं तो ये 24 होगा और ये भी 24 होगा, बराबर। अब आप समझ सकते हैं कि यहां पर जो डायगोनल होते हैं ना वो एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं, ठीक। तो 7 24 25 जो होता है, 7 24 25 जो है ट्रिपलेट होता है, मतलब ये जो साइड है बीसी 7 24, ये हाइपोटेन्यूज है तो 25 बनेगा। इसी प्रकार ये भी 25 होगा, ये भी 25 होगा, ये भी 25 होगा। पेरीमीटर निकालना था तो पेरीमीटर क्या होता है कि सम ऑफ ऑल साइड्स, तो यहाँ जो square का पेरीमीटर होता है वही स-, यहाँ पर इसका भी पेरीमीटर होगा, मतलब 4 मल्टीप्लाइड बाय 25, तो 100 जो है, 100 जो है इसका पेरीमीटर बन जाएगा, 100 सेंटीमीटर। क्लियर है ये सवाल? ठीक, चलिए पेरीमीटर ऑफ अ rhombus, ठीक है, सम चतुर्भुज बत-, दिया हुआ है कि 48 है। One obtuse angle is twice the acute angle, what is its area. देखिए इस तरीके का आपका फिगर बनेगा। पेरीमीटर दिया है 48, पेरीमीटर अड़ता-, 48 मतलब 4a जो है 48 के बराबर है। ए जो है ये बन जाएगा अड़तालीस बटे चार, मतलब कितना, तो 12, मतलब ये भी 12, ये भी 12, ये भी 12 और ये भी 12। एक ऑब्ट्यूस एंगल जो है इसका दुगना है, तो अगर ये थीटा तो 2 थीटा होगा। बात समझिएगा कि ये rhombus है, ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होते हैं, तो ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होने का मतलब ये दोनों का सम 180 होगा। geometry के पहले ही वीडियो में जहां एंगल्स हम डिस्कस कर रहे थे, लाइंस एंगल्स, वहां हमने डिस्कस किया है एडजेसेंट का सम 180 होता है, तो थीटा प्लस 2 थीटा मतलब 3 थीटा बराबर 180 डिग्री के है, तो थीटा बराबर 60 डिग्री होगा, थीटा बराबर 60 डिग्री होगा। अगर थीटा बराबर 60 है तो आप जा-, समझ सकते हैं कि ये वाला जो है 60 डिग्री हो जाएगा, और अगर ये 60 है तो ये वाला वैल्यू एक सौ साठ हो, 120 डिग्री हो जाएगा, इसका दुगना, ठीक है। चलिए अगर मैं इसको मिला दूं, इसको मिला दूं, ठीक है, ये अगर 60 डिग्री है तो जाहिर सी बात है ये भी 60 होगा, ये भी 60 होगा, क्योंकि ये दोनों इक्वल है, 12 12। तो आप समझ सकते हैं कि अगर ये quadrilateral है, यानी, अ, rhombus है एबीसीडी, तो एबीसी का एरिया एक equilateral triangle का एरिया के बराबर ही होगा, क्योंकि एबीसी एक equilateral triangle बन गया। तो ट्रायंगल एबीसी का एरिया पहले निकाल लीजिए, root three by four A square होगा, मतलब root three by four into बारह इंटू बारह। ये है भाई एबीसी का एरिया। आपको पूरे सम चतुर्भुज का एरिया निकालना है rhombus का, तो इसका जस्ट दुगना होगा। पहले तो इसका वैल्यू लिख लीजिए कितना हो जाएगा, इसको 6 बार काट देगा, इसको 6 बार, मतलब 36 रूट थ्री है। तो rhombus का एरिया कितना होगा?
rhombus का एरिया हो जाएगा इसका दुगना, मतलब 72√3। इसका एरिया जो है 72√3, यानी बी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। trapezium की हम बात करते हैं, समलंब चतुर्भुज। समलंब चतुर्भुज में क्या होगा, दो साइड्स पैरेलल होने के साथ दो साइड नॉन पैरेलल होते हैं। तो अगर ये ए बी सी डी एक चतुर्भुज है तो ये दो साइड जो है पैरेलल होंगे, लेकिन ये जो ए बी जो है पैरेलल हो जाएगा सी डी के ऑपोजिट वाला, लेकिन जो ए डी है ये नॉट पैरेलल होगा, ये समानांतर नहीं होगा बी सी के, तब इसे हम trapezium कहते हैं। चलिए आइए समझते हैं कुछ फॉर्मूले trapezium का। तो trapezium में आपको एरिया निकालना है तो क्या होता है, जैसे कि सपोज करिए ए बी सी डी एक trapezium है, इसका लेंथ ए है, इसका लेंथ बी है, इसके बीच का हाइट यदि एच आ गया तो एरिया होता है half into sum of parallel sides, sum of parallel sides यानी कि जो समांतर भुजाएँ हैं इसका योगफल, आधे गुणे समांतर भुजाओं का योगफल गुणे इनके समांतर भुजाओं के बीच की दूरी, यानी कि डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल साइड्स। तो half into A plus B, यदि इसकी लंबाई ए है इसका लंबाई बी है, तो half into A plus B plus multiplied by H होता है। इसमें एक फॉर्मूला और आप नोट डाउन कर सकते हैं कि अगर डायगोनल डी वन है, ये डी टू है, इसका लंबाई सी है, इसका लंबाई डी है, तो D one square plus D two square होता है C square plus D square plus two A B. इसमें ए ये है, बी ये है, सी और डी जो है नॉन पैरेलल साइड्स की लंबाई है। एक चीज और नोट कर सकते हैं आप लोग, ए ओ बी ट्रायंगल और सी ओ डी जो है ये आपस में सिमिलर होंगे क्योंकि interior angle, alternate interior angle यानी आंतरिक, ठीक है, यहां पर कोण आप देख सकते हैं, एकांतर आंतरिक कोण में अल्फा अल्फा बराबर थीटा थीटा बराबर, तो दो एंगल्स अगर इक्वल हो गए तो जितना ए ओ बी जो है, ए ओ बी और सी ओ डी एक दूसरे के सिमिलर हो जाएंगे, ठीक। इसके तहत इसका एरिया जो होता है वो ए square और बी square के टर्म में रहेगा, ठीक है। यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरी बात आपको समझना होगा कि इसका एरिया जो है ए square ए square, जैसे कि अगर ए और बी के एरिया की मैं बात करूं, ए अनुपात बी, इसका अगर एरिया की बात करूं तो ए square बी square के रेशियो में रहेगा। दूसरी बात हम ये डिस्कस कर चुके हैं पहले किसी भी quadrilateral में, जब हम एरियाज डिस्कस कर रहे थे वहां हमने देखा था कि इन दोनों का जो quadrilateral का एरिया होगा यानी ट्रायंगल का एरिया होगा ए इंटू बी, वो इन दोनों के एरिया के बराबर होगा। मतलब अगर इन दोनों का एरिया मल्टीप्लाई करें वो इन दोनों के बराबर। trapezium में मजे की बात ये होती है कि अगर ये पैरेलल लाइन है, ये पैरेलल लाइन है, तो यहां से ए बी सी ट्रायंगल और ए बी डी ट्रायंगल, इसका एरिया तो सेम होगा क्योंकि ये पैरेलल लाइंस के बीच का हाइट जो है वो सेम होगा, जितना हाइट इसका उतना हाइट इसका, साथ में बेस सेम है, तो half into base into height के तहत ए बी डी ट्रायंगल और ए बी सी ट्रायंगल इन दोनों का एरिया सेम होता है।
और अगर मैं इन दोनों के एरिया में से इस ए एरिया को माइनस कर दूं तो दोनों में बराबर बराबर एरिया बचना चाहिए, क्योंकि ये जो ए बीच में इस पॉइंट को अगर ओ मान ले, ट्रायंगल ए ओ बी का एरिया दोनों साइड माइनस कर दूं तो बचेगा क्या, ए ओ डी और बी ओ सी। तो जितना area A O B A O D का होता है उतना ही एरिया ए बी ओ सी का होता है। तो पूरे के पूरे ए बी डी में से ए ओ बी माइनस किया, पूरे के पूरे ए बी सी में से ए ओ बी माइनस किया, तो बचा ए ओ डी का एरिया बराबर बी ओ सी का एरिया। इसको एक्स एक्स मान लेते हैं। हम ये बात जानते हैं कि ऑपोजिट साइड यानी ऑपोजिट में जो ट्रायंगल बनते हैं किसी भी quadrilateral में, तो trapezium भी तो एक quadrilateral ही है, इन दोनों का एरिया का प्रोडक्ट इन दोनों के एरिया के प्रोडक्ट के बराबर होता है। तो आप यहां पर दूसरी बात ये पता चली, इसका एरिया एक्स है तो इसका एरिया एक्स है, तो एक्स इंटू एक्स बराबर ए बी है। तो यहां से इसका area directly square root of A B होता है। इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा कि अगर इसका एरिया ए है, इसका एरिया बी है, तो square root of A B जो है इसका एरिया इसका एरिया हो जाएगा, मतलब ए ओ बी का और बी ओ सी का। ठीक। तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, trapezium में जो डायगोनल होते हैं इसके मिड पॉइंट को जोड़ दिया जाए तो एम जो है ए सी का मिड पॉइंट है, एन जो है बी डी का मिड पॉइंट है। एम एन की लंबाई निकालनी है तो वो हो जाएगा half A minus B, A minus B का आधा कर लीजिए, वही इसका मिड पॉइंट है। ये एक डिफिकल्ट क्वेश्चन माना जाता था जब सवाल एग्जाम में आया था, बट बहुत आसान सवाल है, क्योंकि देखिए अगर यहां पर थोड़ा सा हम कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं, हम इसको प्रोड्यूस कर लेते हैं ई पॉइंट तक, तो मिड पॉइंट थ्योरम से जो ई एन है वो ए का आधा होगा, क्योंकि ये पैरेलल है, साथ में आपने इसके दोनों के मध्य बिंदु को जोड़ा तो जो पूरा का पूरा ई एन है, एन ही जो है ये हाफ ए हो जाएगा। साथ में आप इस ट्रायंगल को देखेंगे, थोड़ा सा गौर करेंगे, ठीक है, ई एम के बारे में अगर हम डिस्कस करें ई एम, तो ई एम जो है यहां पर इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में यहाँ ई जो है इसका मध्य बिंदु है एडी का, और एम जो है एसी का मध्य बिंदु है। मिड पॉइंट थ्योरम से ई एम की लंबाई बी का आधा हो जाएगा। तो अगर एम एन निकालना है, एम एन निकालने के लिए मैं क्या कर सकता हूं, एन ई में से ई एम को माइनस कर दूंगा तो हाफ ए माइनस बी आ जाएगा। ठीक है, तो अगर किसी डायगोनल मतलब कि, अ, trapezium के डायगोनल के मिड पॉइंट्स को जोड़ दिया जाए, उसकी लंबाई पूछे तो हाफ ए माइनस बी इसका आंसर हो जाता है। ठीक है, कुछ सवाल देख लेते हैं। यहाँ दिया हुआ है ratio of the length of parallel side in the trapezium is three to two, shortest distance between them is 15, area is 450 centimetre square, what is the sum of the parallel sides. तो इसकी तो कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि trapezium का जो एरिया होता है, trapezium का जो एरिया होता है ये होता है half into sum of parallel sides multiplied by distance between them.
तो जो समांतर भुजाओं का जो योग है गुणे उनके बीच की जो दूरी होती है उसका आधा करने पर trapezium का एरिया आता है। trapezium का एरिया दिया हुआ है 450, ये आपको निकालना है, इसको मैं मान लेता हूं एक्स, जो आपको निकालना है आधा। डिस्टेंस इनके बीच दिया हुआ है 15, ठीक है, तो 15 इसको काट देगा 30 बार, 2 को दूसरे तरफ भेजेंगे तो x बराबर हो जाएगा 60, 60, 60 इस सवाल का सही उत्तर है। अब अगर सवाल में ये बोलता कि लंबी वाली जो भुजा है समानता उसकी वैल्यू निकालिए, तो इस तीन अनुपात दो का यूज आता, लेकिन उसका कोई यूज ही नहीं है क्योंकि यहां आपको उसका सम पूछ रहा है और सम डायरेक्टली फॉर्मूले में आ जाता है, ठीक है। चलिए next question, the parallel sides of the trapezium are 8 and 4, M and N are the midpoints of the trapezium, what is the length of MN? तो देखिए मध्य बिंदु जब आप डायगोनल विकर्णों के मध्य बिंदु को जोड़ते हैं MN, इसका वैल्यू निकालना है तो हाफ भुजा जो आपके पैरेलल भुजा है उसका अंतर ले लीजिएगा और आधा कर लीजिएगा, मतलब चार बटे दो, दो सेंटीमीटर इसका उत्तर होगा, ठीक है। तो बहुत आसान सवाल है ये, लेकिन जब एग्जाम में पूछा गया था तो काफी डिफिकल्ट भी लग रहा था लोगों को, बट है डिफिकल्ट नहीं। यहां पर आपको इसका एरिया निकालना है, इस trapezium का एरिया निकालना है, ठीक है। तो यहाँ trapezium है ये, इस चीज को आपको समझना होगा, दिया नहीं है लेकिन आप समझिएगा trapezium है। तो मैं यहाँ गिवन कंडीशन को मॉडिफाई कर देता हूँ, ए बी जो है पैरेलल है सी डी के। तो जैसे आपने देखा trapezium है, मतलब जो एरिया एओडी का होगा वही एरिया बीओसी का होगा। तो एक्स square बराबर होता है नाइन मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी फाइव। ये किसी भी quadrilateral में सही है कि ऑपोजिट वाले जो ट्रायंगल होते हैं इसका प्रोडक्ट बराबर होता है, लेकिन trapezium में ये वाला जो एरिया है ये वाला एरिया सेम हो जाता है। तो एक्स का वैल्यू क्या हुआ, तीन इंटू पांच मतलब पंद्रह, ठीक। तो इसका एरिया भी पंद्रह, इसका एरिया भी पंद्रह, ओवरऑल पूरा का पूरा एरिया निकालना है तो पंद्रह प्लस पंद्रह हो गया तीस, पच्चीस प्लस नौ हो गया चौंतीस, ठीक। इन दोनों को जोड़ेंगे चौंतीस आ जाएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे पंद्रह प्लस पंद्रह तीस आ गया, तो सिक्सटी फोर जो है पूरे के पूरे trapezium का एरिया हो जाएगा। क्लियर है? चलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही बेसिक चीज, बहुत ही बेसिक चीज है, इसके ऊपर दो मार्क का सवाल आपके ऊपर आ सकता है प्रीलिम्स में, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन। किसी भी चतुर्भुज के मध्य बिंदु को जोड़ने से parallelogram बनता है, समांतर चतुर्भुज बनता है, किसी भी चतुर्भुज के मध्य बिंदु को जोड़ने पर। rhombus के मध्य बिंदु को जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, rectangle बनेगा। rectangle के मध्य बिंदु को जोड़ेंगे तो rhombus बनेगा। square के मध्य बिंदु जोड़ने से square बनता है, parallelogram के मध्य बिंदु को जोड़ने से parallelogram बनता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिक कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर दो मार्क का सवाल प्रीलिम्स में बन सकता है। अब आते हैं भाई hexagon में। देखिए भाई hexagon की अगर मैं बात करूं तो रेगुलर hexagon बहुत इंपॉर्टेंट है। रेगुलर hexagon कुछ इस प्रकार दिखता है। इसके अगर दो दो बिंदुओं को छोड़कर जो तीन विकर्ण बनते हैं इसको जोड़ने पर छह equilateral triangle बनते हैं, और एक equilateral triangle का एरिया होता है root three by four A square. तो पूरे के पूरे यहां पर जो छह equilateral triangle है, इस पूरे षटकोण का एरिया निकालना है तो six into root three by four A square इसका एरिया हो जाएगा, ठीक।
अगर मैं इस षटकोण के विकर्णों की संख्या की बात करूं तो विकर्णों का फॉर्मूला आता है n into n minus three by two, जिसमें n बराबर अगर छह डाल दिया जाए तो छह इंटू तीन बटा दो होगा। दो से काटने पर यहां तीन आता है, मतलब टोटल अगर देखा जाए तो नौ विकर्ण बनते हैं एक षटकोण। साथ में अगर आप देखें तो इस डायग्राम में पहला विकर्ण यह है, दूसरा विकर्ण यह है, तीसरा विकर्ण यह है, क्योंकि ये equilateral triangle है तो ये जो तीन विकर्ण बने इसकी लंबाई ए और ए होती है, इसकी लंबाई भी ए, इसकी लंबाई भी ए, इसकी लंबाई भी ए। एक दूसरा विकर्ण और होता है जो कि एक एक बिंदु को छोड़ने से बनता है। जैसे कि देखिए ये जो विकर्ण बना है दो दो बिंदुओं को छोड़ने से बना है, ये बिंदु ये बिंदु को छोड़कर ये बना हुआ, तो इन दोनों बिंदुओं को छोड़कर एक विकर्ण ऐसा बनेगा, इन दोनों बिंदु को छोड़, इस बिंदु को छोड़कर एक विकर्ण ऐसा बनेगा, एक बिंदु को छोड़कर, इस बिंदु को छोड़कर एक विकर्ण ऐसा बनेगा, एक विकर्ण ऐसा बनेगा, एक विकर्ण ऐसा बनेगा और एक विकर्ण ऐसा भी बनेगा। तो ये जो रेड वाला विकर्ण है इस विकर्ण की लंबाई रूट थ्री ए होती है, रूट थ्री ए होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए हमने ये देखा है कि जब भी 120 डिग्री, 30 डिग्री और 30 डिग्री ऐसा जब भी कोई बनता है कोण तो त्रिभुज, तो यहाँ एक एक और रूट तीन के अनुपात में होता है। तो अगर ये ए है, ये ए है, ये पूरा का पूरा बनता है आपका 120 डिग्री का इंटीरियर एंगल, ये आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अगर ये 120 डिग्री का बन रहा है तो ये आपका रूट थ्री ए टाइम्स बनेगा, ठीक है। तो इन कुछ बातों को आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ एक hexagon है, hexagon का area six root three by four A square होता है। क्यों होता है हमने समझ लिया। छह डायगोनल ऐसे होते हैं जिसका लंबाई जो है रूट थ्री होता है, A E, B D, C E, B F, A C और एफ डी, ये सब का जो लेंथ है रूट थ्री ए होगा। साथ में यहां पर आप देख रहे हैं ए डी, यानी ए डी का मतलब ये ऑपोजिट वाला, सी एफ ये वाला ऑपोजिट और सी बी बी, इन सब विकर्णों की लंबाई टू ए होती है। टोटल विकर्ण नौ होते हैं जिसमें से तीन एक अलग लंबाई के होते हैं, छह एक अलग लंबाई के होते हैं, ठीक। एरिया हमने डिस्कस कर दिया, डायगोनल हमने डिस्कस कर दिया। अगर पेरीमीटर की बात करें तो सिक्स ए हो जाएगा, ठीक। और इसके बारे में हमने डिस्कशन पहले करके रखा है, जब 120 30 30 होता है तो वन वन रूट थ्री के रेशियो में रहता है, तो अगर ये ए है, ये ए है तो ये रूट थ्री ए होगा इस तरीके से। अब अलग-अलग तरीके से आप समझ सकते हैं, यहाँ 120 डिग्री, यहाँ 60 डिग्री बन रहा है, सारे के सारे 120 डिग्री होंगे रेगुलर hexagon में। अगर मैं इस तरीके से जोड़ दूं तो जितना एरिया इसका उतना एरिया इसका उतना एरिया इसका होगा, ठीक है। तो कुछ डायग्राम्स है, इसको आप याद रख सकते हैं, rhombus बन जाएगा, ठीक। trapezium में जब हम यहाँ मध्य बिंदु को हम जोड़ते हैं, इस मध्य बिंदु को हम जोड़ते हैं, जिस अनुपात में आपने इसको तोड़ा, जैसे आपने यहाँ m is to N ratio में तोड़ा तो m into A N into B divided by M plus A, इस रेशियो में trapezium के बिंदु यहाँ पर कोई भी लाइन आप जोड़ोगे तो उसकी लंबाई होती है, ठीक है। तो अगर मध्य बिंदु को हम जोड़ दें तो a प्लस टू ए, क्योंकि इसकी लंबाई टू ए होती है तो a plus two A three A by two इसकी लंबाई हो जाएगी, ठीक। इस बात का आप नोट बना सकते हैं। चलिए अब कुछ सवाल देखते हैं यहाँ पर hexagon का।
इस गिवन फिगर में पहली बात बोला गया है कि पी क्यू आर एस एक, अ, hexagon है जिसकी साइड 6 है, तो S Q U, S Q U का आपको एरिया बताना है। देखिए एक्स क्यू यू की बात करूं तो पहले तो अगर ये 6 है, अगर ये 6 है, ये 6 है, तो इसकी लंबाई सिक्स रूट थ्री होगा। अगर ये 6 है, ये 6 है, तो इसकी लंबाई सिक्स रूट थ्री होगा। अगर ये 6 है, ये 6 है, तो एस यू की लंबाई सिक्स रूट थ्री है। मतलब ये जो एस क्यू यू है ये एक equilateral triangle है जिसका लेंथ जो है वो भुजा जो है वो सिक्स रूट थ्री है। तो यहां से इसका एरिया कुछ और नहीं होगा, root three by four into six root three का square होगा, जिसके तहत अगर ये रूट थ्री है, ये 4 है, तो ये छत्तीस इंटू तीन हो जाएगा। तो चार चार यहाँ पे कट गया, मतलब कितना सत्ताईस रूट थ्री जो है इसका एरिया बन जाएगा। ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए अब यहां से बोला गया है कि अगर ए बी सी डी एक रेगुलर hexagon है, P Q R are mid points of A F, B C and E D, तो आपको बताना है पी क्यू आर की लंबाई यानी कि एरिया क्या होगा। तो सिंपल है, इस सवाल को अभी अभी हमने देखा कि अगर इसकी लंबाई ए है तो इसकी लंबाई जो है टू ए होती है, और बीच में पी क्यू की जो लंबाई होती है ए प्लस टू ए मतलब थ्री ए बाई टू होती है। मतलब जो पी क्यू आर है एक, अ, equilateral triangle बनेगा जिसकी भुजा की लंबाई जो होगी वो हो जाएगी three into twelve divided by two, दो से काटोगे तो छह आ जाएगा, मतलब कितना अट्ठारह। तो पी क्यू आर का जो एरिया है ये हो जाएगा root three by four into अट्ठारह इंटू अट्ठारह। चार से काटोगे तो नौ आएगा, ये भी नौ आ जाएगा, मतलब कितना, तो एटी वन रूट थ्री होगा, एटी वन रूट थ्री होगा। बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। अब यहां से इसका एरिया आपको निकालने को कहा जा रहा है, ठीक। इसका एरिया टोटल का कितना परसेंट है आपको बताना है। देखिए टोटल अगर मैं बात करूं, अगर ये साइड ए है तो पूरे के पूरे hexagon का एरिया सिक्स मल्टीप्लाइड बाय छह equilateral triangle बनते हैं, तो root three by four A square इस तरीके से इसका एरिया रहेगा, ठीक। साथ में अगर आपसे यहां पर केवल इसकी बात कर रही है, इसकी बात की जा रही है, तो समझिएगा कि यहां पर दो ट्रायंगल, मतलब कि ये एक trapezium के जैसा बन रहा है जिसमें इसकी लंबाई टू ए है, इसकी लंबाई टू ए है, ठीक। तो ये जो छोटा ट्रायंगल है यहाँ पर, ये जो छोटा ट्रायंगल है और ये जो मोटा ट्रायंगल है, इसका अनुपात जो है साइड के अनुपात का square रहेगा क्योंकि ये सिमिलर होता है। तो अगर यहाँ ए है तो वन यहाँ पर इसका एरिया चार होगा, और अगर यहाँ पर इस इन दोनों की बात करें तो इन दोनों का एरिया सेम होता है और ये square रूट ऑफ इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर होता है, क्योंकि trapezium है तो ये दो और ये दो के बराबर होगा। मतलब यहाँ पर जो एरिया है इसका एरिया जो है ये टू यूनिट्स के बराबर है, ठीक। इसका एरिया जो है टू यूनिट्स के बराबर है।
तो अगर पूरे के पूरे hexagon की बात करें तो इसकी भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप आधे hexagon की बात करें तो इस आधे hexagon में चार प्लस चार मतलब आठ इसका एरिया हो गया, चार प्लस दो प्लस दो यानी चार और नौ इसका एरिया हो गया, तो पूरे के पूरे hexagon का एरिया नीचे में नौ ऊपर में नौ पूरा का पूरा अट्ठारह हो जाएगा। तो जो शेडेड रीजन है इसके एरिया की बात करें तो दो डिवाइडेड बाय टोटल hexagon का अट्ठारह यूनिट आया, क्योंकि चार प्लस दो प्लस दो प्लस एक ये नौ यूनिट हो गया, तो ऊपर में भी नौ यूनिट होगा। आप इस hexagon को दो हिस्से में बांट रहे हैं, तो शेडेड रीजन का परसेंटेज पूछ रहा है तो दो बटे अट्ठारह मतलब एक बटा नौ होगा, और एक बटे नौ का परसेंटेज मान आप अच्छे से जानते ही होता है ग्यारह दशमलव एक एक प्रतिशत, ठीक है। चलिए अब देखिए circle की मैं बात करूं तो circle मैंने काफी डिटेल में आपसे डिस्कस किया है, तो यहाँ कुछ नया हमको सीखना नहीं है। circle का जो एरिया होता है पाई आर square होता है और टू पाई आर इसका सरकमफ्रेंस होता है। बाकी चीजें जो है मैंने geometry में आपको बता के रखा हुआ है, उसी के तहत आप सारी चीजों को सर्कल्स में सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हमें यहां पर किसी circle का डायमीटर पता चल गया डी, तो डायमीटर जो होता है ये रेडियस का दुगना होता है, तो इसी के तहत एरिया को आप लिख सकते हैं pi D square by four, या सरकमफ्रेंस की बात हो रही है तो सरकमफ्रेंस यानी इसकी परिधि जो होती है ये पाई डी के बराबर होता है। इन कुछ बातों को आप नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक। देखिए radius of the circle is 2.8, find the length of the arc which subtends an angle of 135 degrees. तो यहाँ लेंथ ऑफ आर्क निकालना है। सबसे पहली बात आप समझिएगा, पूरा का पूरा जो circle है इस तरीके से होता है। अब अगर यहां पर कोई एक आर्क है जो यहां पर बीच में 135 डिग्री सबटेंड कर रहा है, इसकी लंबाई 2.8 है। आप जानते हैं कि पूरा का पूरा लंबाई जो होता है सरकमफ्रेंस का वो कितना होता है, वो होता है 2 पाई आर, यानी 2 पाई इंटू 2.8 मीटर्स। ये पूरे की पूरी परिधि है, ठीक। लेकिन आपको केवल ये वाली परिधि चाहिए जो यहां पर इतनी लंबाई है, जो कि यहां पर यहां से लेकर यहां तक जो बीच में सेंटर पर 135 डिग्री बना रहा है। पूरा का पूरा जो सरकमफ्रेंस होता है वो 360 डिग्री का होता है। तो अगर केवल इतना ही लंबाई चाहिए तो यहां पर आपको क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा 135 डिवाइडेड बाय 360 से, ठीक। पाई का मान आप सब लोग जानते हैं, पाई का मान होता है 22/7। तो जब तक यहां पर कुछ वैल्यू नहीं दिया तो हम यहां 22/7 डाल देंगे अप्रोक्सीमेट वैल्यू और कैलकुलेट कर सकते हैं चीजों को, ठीक है। तो यहां से बताइए भाई इसका वैल्यू क्या आएगा। अगर हम इसको 45 से काटे तो 3 बार कटेगा, ये 45 से काटे इसको तो 8 बार कटेगा। एक दशमलव को यहां से हटाने के लिए ऊपर नीचे मैं 10 से गुणा कर लेता हूं तो ये 10 बार यहां पर इस तरीके से आ जाएगा, 10 टाइम्स, ठीक। सेवन फोर जा होता है, चलिए 2 से काटोगे तो ये 4 बार कटेगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट होता है तो ये कट जाएगा, मतलब six sixty six by ten आ रहा है, मतलब सिक्स पॉइंट सिक्स जो है इसका वैल्यू हो जाएगा 6.6, ठीक है। तो सी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है यहां तक? चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए अगला सवाल देखते हैं। यहाँ पर दिया है a chord of large larger among the two concentric circle is of length 10 centimetre and it is a tangent to the smaller circle, what is the area of the annular portion. तो देखिए यहाँ पर एक कंसेंट्रिक सर्कल्स दिए हुए हैं, दो कंसेंट्रिक सर्कल्स दिए हुए हैं आपको, सच दैट सकेंद्रिक वृत्त है जिसमें कि बताया गया है एक बड़े जो यहाँ पर दिया हुआ है कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स है, ठीक है, इसमें दिया हुआ है a chord of the larger circle is a tangent, मतलब देखिए एक कॉर्ड जो लार्जर circle के लिए है वो टेंजेंट है अंदर वाले circle के लिए। इसकी लंबाई जो दी है 10 दी हुई है, मतलब ये 10 सेंटीमीटर इसकी लंबाई दी हुई है। आपको एरिया निकालना है इसका, यानी एन्युलर एरिया, मतलब ये वाला एरिया निकालना है। तो एन्युलर एरिया का मतलब होता है pi r square minus small r square, क्योंकि देखिए बाहर वाले का एरिया पाई आर square होगा, अंदर वाले का स्मॉल पाई आर square होगा। अब बाहर वाले का एरिया कैसे निकाले, देखिए अगर मैं इस सेंटर से इसके एक्सट्रीम पॉइंट को जोड़ दूं तो कैपिटल आर आएगा और यहां वाले को जोड़ दूं तो स्मॉल आर आएगा, ठीक। मतलब मैं यहां से एक परपेंडिकुलर बना रहा हूं इस कॉर्ड पर और यहां से इसके एक्सट्रीम को जोड़ रहा हूं, और परपेंडिकुलर बनाने का मतलब ये होता है कि ये कॉर्ड को बराबर हिस्सों में बांटता है। तो अगर ये पूरा का पूरा 10 है तो ये 5 हो जाएगा, ये भी 5 हो जाएगा। अब इसको समझिएगा कि मैंने यहाँ पर परपेंडिकुलर बनाया क्योंकि ये रेडियस है तो रेडियस परपेंडिकुलर होता है टेंजेंट के, और टेंजेंट के परपेंडिकुलर होने पर बाहर वाले कोड, बाहर वाला जो circle है उसके कॉर्ड के लिए ये एक तरीके से एक, अ, द्विभाजक भी होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर जो होता है वो कॉर्ड को दो बराबर हिस्सों में बांटता है। तो यहां से पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो r square minus of small r square बराबर 5 square होगा, क्योंकि ये हाइपोटेन्यूज है, ठीक। तो यहां से जो एरिया आ रहा है annular area pi r square minus r square की जगह 5 square आएगा, मतलब 25, तो 25 पाई जो है इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए सर्कल्स को मैंने काफी डिटेल में आपको geometry में पढ़ाया है, तो वो जितना भी हमने geometry में सीखा है मोर देन सफिशिएंट है मेंसुरेशन ऑफ क्वेश्चंस को हैंडल करने के लिए, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया मेंसुरेशन का एक ही सवाल आता है और प्री में आपका जो मेंसुरेशन का लेवल बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं पूछा जाता, फॉर्मूला बेस्ड रहता है। चलिए इन्हीं कुछ बातों के साथ मेंसुरेशन टू डी को मैं यहाँ पर रोकता हूँ। आने वाले वीडियोस में हम मेंसुरेशन थ्री डी को देखेंगे। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।